पल्स डायग्नोसिस की बात करते हैं दोस्तों हम। किसी भी व्यक्ति की अगर आप बॉडी की फिटनेस देखना चाहते हो, बॉडी हेल्दी है, कौन सा ऑर्गन प्रभावित है, किस रीजन पे प्रभावित है दोस्तों, तो किसी भी व्यक्ति की बॉडी, उसका माइंड, उसकी स्पिरिट और उसकी सोल यानी उसकी आत्मा की अभी मौजूदा स्थिति क्या है, आप ऐसे नहीं बता सकते। कोई भी आदमी को ऐसे ही देखकर आप नहीं बता सकते कि उसको प्रॉब्लम क्या है दोस्तों। तो आपको जब इस प्रकार की कंडीशन नजर आती है तब आपको डायग्नोसिस करना पड़ता है कि इसको इंटरनल कोई डिसीज है क्या, कौन सा ऑर्गन यहाँ पर प्रभावित है, और वही ऑर्गन के प्रभावित को जिस साइंस और जिस आर्ट के द्वारा आप डायग्नोसिस करते हो उसे हम पल्स डायग्नोसिस कहते हैं दोस्तों। पल्स आपकी लिविंग स्थिति को दर्शाने का कोशिश करता है। मॉडर्न साइंस ने इसको बहुत पहले अडॉप्ट किया था, लेकिन ज्यादातर वहां पर साइंस पे ध्यान नहीं दिया। लेकिन जितने भी पल्स डायग्नोसिस करने वाले आयुर्वेद शास्त्र को देखो आप, प्राचीन समय से जितने भी वेदाचार्य होते थे सारे पल्स डायग्नोसिस के बेसिस पर ही डिसीज बता देते थे कि इस आदमी को ये प्रॉब्लम है। लेकिन स्टेथोस्कोप और डिफरेंट टाइप के इंस्ट्रूमेंट आने के वजह से ये विद्या को वहां पर अलग कर दिया गया। लेकिन दोस्तों ये विद्या आज भी कारगर है, और अगर इलेक्ट्रोहोम्योपैथ में इस विद्या को अगर आप जान लेते हैं तो हमें बहुत अच्छे से पता है कि ये हर प्रकार की कंडीशन को क्योर करने की क्षमता डेवलप कर देता है दोस्तों। इसीलिए जब पल्स लाइफ के वाइटल फ्लो या एनर्जी को प्रदर्शित करता है, वो ये दर्शाता है कि ये व्यक्ति जिंदा है, और जिंदा है इसका ऑर्गन कहां पर कैसा काम कर रहा, कौन सा ऑर्गन कम काम कर रहा, कौन सा ज्यादा काम कर रहा, और यही हमारे इलेक्ट्रोहोम्योपैथ का जो लॉ है पॉजिटिव और नेगेटिव का, वो दर्शाता है दोस्तों। यानी सिंपल सी बात है, पूरी बॉडी में होने वाले सर्कुलेशन, उस सर्कुलेशन के माध्यम से होने वाले ट्रांसपोर्ट चैनल का पूरा रूप वहां पर दर्शाता है। और ये लाइफ के ये वाइटल फ्लो हार्ट से पूरी बॉडी में होने वाले ब्लड फ्लो के जितना भी वहां पर पैटर्न होता है, जितने भी तरह के पैटर्न होते हैं, उनको डिटेक्ट करने का काम करता है, और यही सक्षम बनाता है हमें इन्हीं तीन लेवल पर, यानी नर्वस टेम्परामेंट, आपका लिम्फेटिक टेम्परामेंट, सेंगुइन टेम्परामेंट, यानी mix temperament, sanguine temperament and lymphatic temperament. इसीलिए दोस्तों पल्स डायग्नोसिस से किसी भी व्यक्ति की हेल्थ, जब आप देखोगे पल्स डायग्नोसिस से किसी भी व्यक्ति की हेल्थ और पूरी बॉडी के माइंड, जो बॉडी कॉन्स्टिट्यूशन को निर्धारित करती है दोस्तों, ठीक है, हमारा बॉडी का जो डेवलपमेंट होता है वो किस परिधि में होता है, किस परिस्थिति में होता है, मैंने टेम्परामेंट के लेवल पर बताया था आपको, वही चीज आपको यहाँ पर देखने को मिलती है दोस्तों। और इसमें तीन बायोलॉजिकल ह्यूमर्स का बैलेंस रखना हमारी बॉडी के लिए बहुत नेसेसरी होता है, यानी ह्यूमन ऑर्गन की जो हेल्दी स्टेट होती है और उसका जो पोटेंशियल डिसीज होती है उसके बारे में अगर आप देखोगे, जो बाद में वहां पर अटैक करती है और खतरनाक साइन भी बनाती है, यानी आप एक हेल्दी स्टेट में मेंटेन रहते हो तो डेफिनेटली आपको वहां पर बहुत सारी चीजें नॉर्मल अवस्था में मिलती है, आपको इतनी प्रॉब्लम्स नहीं होती। लेकिन जब आप किसी कंप्लेन को देखते हो कि साहब मुझे ये कंप्लेन आ रही है, तो उन्हीं तीन बायोलॉजिकल प्लांट्स पर, ह्यूमर्स पर वो अटैक करता है दोस्तों। इसीलिए जब आप यहाँ पर पर्टिकुलर टेबल प्रैक्टिस में जाते हैं तो आपको क्लियरली इंडिकेशन होता है दोस्तों, यानी पल्स एग्जामिनेशन के आधार पर हम किसी भी डिसीज के प्रिवेंटिव मेजर्स लेकर उसे हम रोक सकते हैं। हमें पता लग जाता है कि ये ऑर्गन वीक है, इस ऑर्गन को मजबूत कर दो, हम उस मेडिसिन का प्रयोग करते हैं। टंग डायग्नोसिस में क्या किया जाता है दोस्तों? टंग डायग्नोसिस में भी उसकी पूरी कंडीशंस को क्रिएट किया जाता है, आयरिस डायग्नोसिस में भी पूरी कंडीशन को क्रिएट किया जाता है और पता लगाया जाता है कि किस प्रकार के प्रॉब्लम वहां पर जनरेट हो रही है और कौन सा ऑर्गन ज्यादा काम कर रहा, कौन सा ऑर्गन कम काम कर रहा। हम तुरंत उसकी कंडीशंस को क्रिएट करते हैं दोस्तों, नहीं तो बाद में अगर वो धीरे धीरे काम बिगाड़ता रहेगा, काम को डिस्टर्ब करता रहेगा, सिस्टम के फंक्शन को प्रभावित करता रहेगा, आगे जाकर बहुत खतरनाक साइन के रूप में हमारे सामने आता है दोस्तों। इसीलिए सीरियस प्रॉब्लम में कन्वर्ट हो जाता है और यही कारण है आप पल्स डायग्नोसिस की कोशिश कीजिए, कोशिश कीजिए दोस्तों। कोशिश करने वाले की कभी हार नहीं होती। मुझे एक साल लगा था, पूरा एक साल लगा था। आज मैं ज्यादा समय नहीं लेता हूं, पेशेंट आता है, बैठता है, मैं सीधा उससे पूछता हूँ, हाँ तुम बताते रहो, और पल्स डायग्नोसिस कर लेता हूं मैं, और उन्हीं पल्स डायग्नोसिस के अकॉर्डिंगली मेरा ट्रीटमेंट कंप्लीट हो जाता है और इसीलिए मुझे बहुत बेटर हाफ रिजल्ट मिलता है। लेकिन जब मैं एनाटॉमिकल, फिजियोलॉजिकल और पैथोलॉजिकल बैकग्राउंड को तीनों को क्रॉस करके चेक करता हूं उनकी बॉडी में, तो मुझे बहुत ईजिली समझ में आ जाता है कि जो मैंने पल्स डायग्नोसिस किया गलत है या नहीं। पेशेंट को मैं बोलता हूँ पल्स को हाथ लगा के आपको ये हो रहा, बोले हाँ ये हो रहा, आपको ये हो रहा, बोले आपको ये हो रहा, आपको ये ये ऑर्गन में प्रभावित है, बोले हाँ मुझे इसी जगह पे प्रॉब्लम हो। इस चीज कोरिलेट हो जाती है, आपको किसी भी लेबोरेटरी इन्वेस्टिगेशन की जरूरत नहीं पड़ती दोस्तों, ठीक है। आप वही लेबोरेटरी इन्वेस्टिगेशन में जितना पैसा वेस्ट करते हो आप ले लो, कोई दिक्कत नहीं, उसका हाफ पेमेंट ले लो, हाफ उसका बच जाएगा, वो चलेगा। लेकिन दोस्तों आप किसी को नाहक इन्वेस्टिगेशन के लेवल पर कमीशन के चक्कर में मत उलझाइए, ठीक है। जब आप पल्स डायग्नोसिस की बात करेंगे तो मैं जानता हूं दोस्तों, मेरे जितने कलीग्स है सारे सीख रहे हैं और उनको बहुत अच्छे रिजल्ट मिल रहे हैं। आप जब पल्स डायग्नोसिस की बात करते हो तो दो थ्योरी अलग अलग है, एक रेविशन इंडिया की थ्योरी अलग है और एक आपके डॉक्टर अजीत परवेज अजीतवाल की जो थ्योरी है वो अलग है। अजीतवाल सर की थ्योरी पहले पढ़ते हैं हम दोस्तों। यहाँ पर जब टेम्परामेंट की स्टेप वाइज आप डायग्नोस करते हो तो स्टेप वाइज आपको डायग्नोसिस सिखाया जाता है दोस्तों।
तीन उंगलियाँ, ये अंगूठा है, ठीक है, ये अंगूठा है, इसके बाद की फ़र्स्ट, इसके बीच की मिडिल और इसके बाद की थर्ड, और ये फोर्थ फिंगर जो होती है आपकी चीटी उंगली, ठीक है। आप इसको हटा दो, ये तीन फिंगर है, ठीक है। इस तीन फिंगर को जब किसी भी आदमी को आप बिठाओगे आपके पास टेबल पे और लेफ़्ट साइड का हैंड लोगे आप, तो लेफ़्ट साइड के हैंड में जो आपका स्पेशल थंब रीजन होता है, उस थंब रीजन के फ़र्स्ट सेकंड थर्ड पार्ट पर आप जब इस प्रकार से तीन फिंगर को रखोगे तो फ़र्स्ट फिंगर, सेकंड फिंगर और थर्ड फिंगर, इसको इस प्रकार से आपको रखना है दोस्तों, फ़र्स्ट सेकंड और थर्ड फिंगर। और ये फ़र्स्ट सेकंड और थर्ड फिंगर के लेवल पर आप वहाँ पर दोस्तों उसको जनरेट करते हो तीन पल्स को, ठीक है। और ये तीन पल्स की थ्योरी जो होती है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी अजीत बाल सर की। जब स्टेप फ़र्स्ट होती है तो स्टेप फ़र्स्ट में आपको दोस्तों वहाँ पर आपको सबसे पहले तीनों उंगलियों को पर्टिकुलर लेवल पर एक परिधि के लेवल पर लाकर वहाँ पर फिक्स करना है और फिक्स करके 45 और 90 के एंगल बनाकर आपको सबसे पहले 90, फिर दो से 80, 70, 45, इस प्रकार से दोस्तों वहीं का वहीं उंगली को स्ट्रेट रखा तो थोड़ा सा डाइवर्ट, थोड़ा सा ऐसा, इस प्रकार से जब करते हो तो आपको डिफरेंट डिफरेंट पल्स का अनुभव इस उंगलियों की फ्रंट पॉइंट पर आपको महसूस होते हैं दोस्तों। और यही आपका स्टेप फ़र्स्ट होता है। इस स्टेप फ़र्स्ट के लेवल पर आप जब देखोगे दोस्तों तो सबसे पहला टेम्परामेंट आपको जो देखने को मिलेगा फ़र्स्ट फिंगर पर, वो होगा नर्वस, यानी कि आपका नर्वस टेम्परामेंट, ठीक है। याद रखिएगा, जब मैं प्लांट की स्टडी आप लोगों को कराऊँगा, स्टार्ट करूँगा, तब आपको समझ में आएगा। मैं हर जगह बोलूँगा माइंड, ठीक है। इस प्लांट के लेवल पर इस आदमी का माइंड क्या काम कर रहा है, ये प्लांट और वो माइंड, उस व्यक्ति का माइंड कैसे मैच कर रहा है, कैसे आप डायग्नोस करोगे कि ये प्लांट है इस रेमेडी में मिला हुआ और वो बिल्कुल उसका कैरेक्टर इस व्यक्ति से मिलता जुलता है, आपकी मेडिसिन सिलेक्ट हो जाती है। तो आपको ये चीज सिखाऊँगा, ये फ़र्स्ट फिंगर, अंगूठे के बाद वाली फ़र्स्ट फिंगर के टिप पर आपको महसूस होगा, वो नर्वस टेम्परामेंट होगा दोस्तों। जो टेम्परामेंट सेकेंड नंबर जो मिडिल और सबसे लंबी है, ठीक है, ये आपका टेम्परामेंट सेंगवाइन होता है, जो मिडिल टेम्परा मिडिल फिंगर के लेवल पर फ्रंट में आपको जागृत मिलेगा दोस्तों। और जो थर्ड फिंगर के लेवल पर मिलेगा, अगर वो होगा तो वो लिम्फेटिक या थर्ड फिंगर के लेवल पर आपको दोस्तों जो टेम्परामेंट मिलेगा लिम्फेटिक मिलेगा दोस्तों, ठीक है। ये तीन टेम्परामेंट होता है। अब ऐसा नहीं है कि तीनों एक पर, तीनों आपको जो टेम्परामेंट है तीनों पे मिल जाएँगे। हर व्यक्ति में याद रखिएगा, हर व्यक्ति में कोई भी एक टेम्परामेंट मिलेगा। जब आप तीनों पल्स को, मतलब तीनों पल्स की रीडिंग करते हो तीनों फिंगर्स के लेवल पर, आप देखोगे कई बार कई व्यक्तियों में पहली फिंगर में फोर्स आएगा, झटका लगेगा आपको, ठीक है। ऐसा ब्लड का जो पल्स देखते हो ना आप, वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। फ़र्स्ट फिंगर में आप मान लीजिएगा ये नर्वस टेम्परामेंट का पेशेंट है, नर्व से रिलेटेड डिसीजेस है। दूसरा, अगर सेंगवाइन टेम्परामेंट का हुआ तो ब्लड या ब्लड से रिलेटेड जितनी भी डिसीजेस होती है वो मिडिल फिंगर के लेवल पर नजर आएगी, ठीक है। और तीसरा होता है लिम्फेटिक टेम्परामेंट, यानी जो थर्ड फिंगर होती है ये डाइजेशन यानी कि डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेटेड डिसीज को इंडिकेट करेगा।
आपको क्लियरली इंडिकेट हो जाएगा तीन फिंगर पे कि आपका जो पेशेंट है उसका कौन सा सिस्टम प्रभावित है, और उसी सिस्टम के अकॉर्डिंग दोस्तों आप चार्ट बना सकते हो कि हाँ साहब इसको कौन सी प्रॉब्लम है, और आपकी ईच रेमेडी जो डायरेक्टली इस पेशेंट के इस कंडीशन को कवर अप करेगी वो रेमेडी क्या है दोस्तों। बाद में उसके ऑर्गन के सिम्टम पूछकर वो सपोर्टिव रेमेडी मिक्स करना वो चलेगा, लेकिन मेन रेमेडी आपको सिलेक्ट करना बता रहा हूं दोस्तों। तो सबसे पहले हम नर्वस टेम्परामेंट की बात कर लेते हैं दोस्तों, ठीक है। टेम्परामेंट नर्वस होगा, कौन सा रिलेशन होगा दोस्तों, किस चीज से रिलेशन देखोगे आप, पूरी बॉडी के नर्व से, ठीक है। आपकी पूरी बॉडी में नर्व्स होते हैं और नर्व्स का काम होता है सेंसरी सिस्टम और मोटर सिस्टम, दोनों के माध्यम से आपके बॉडी को बैलेंस कराना दोस्तों। आपको सुई चुभी, आपको इंजेक्शन लगा, आपको सांप दिखा, आपको कुत्ता काटने दौड़ रहा है, ये क्या हो रहा है, इससे क्या हो रहा है, इसको आपको सेंसेशन मिल रहा है, आपके ब्रेन को सेंसेशन मिल रहा है कि ये, ये प्रोसेस हो रही है, वो होगा अफरेंट चैनल के माध्यम से, बॉडी के सेंसरी नर्व एंडिंग से ब्रेन को मैसेज जाना, ठीक है। उसके बाद उनको देखकर आप भाग रहे हो, ठीक है, आप रिएक्शन कर रहे हो, ये होगा आपका मोटर रिस्पॉन्स जो ब्रेन के माध्यम से इफरेंट चैनल के माध्यम से आपके बॉडी के उस पर्टिकुलर पार्ट तक पहुंचता है दोस्तों। तो यहाँ पर नर्वस टेम्परामेंट में नर्व जब इन्वॉल्व होगी तो नर्वस सिस्टम यहाँ पर रिलेटेड होगा दोस्तों, पूरे नर्वस सिस्टम से रिलेटेड डिसीजेस यहाँ पर डेवलप हो चुकी है। अब वो सिंपैथेटिक भी हो सकती है, पैरासिम्पैथेटिक भी हो सकती है, ऑटोनोमिक नर्वस, ठीक है, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। इसीलिए आपको याद रखना है। और जब यहाँ पर इन्वॉल्वमेंट देखोगे कौन सा पार्ट इन्वॉल्व हो रहा है, आपको याद रखना है टिपिकली यहाँ पर माइंड इन्वॉल्व हो रहा है, ठीक है। कई बार कहते हैं अरे यार तू पागल जैसी बात करता है, मैं भी कई डॉक्टरों को ऐसे ही बोल देता हूँ अरे पागल जैसी बात कर रहे हो यार आप, ठीक है। क्यों? क्योंकि उनके माइंड, माइंड ही नहीं एब्जॉर्ब कर पा रहा है। इसीलिए दोस्तों यहाँ पर जो नर्वस सिस्टम है, जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होगा वो माइंड होगा, और माइंड के अकॉर्डिंग वहां पर दोस्तों इन्वॉल्वमेंट होगा। और सबसे तीसरा होता है दोस्तों, जब यहाँ पर कोई भी इंडिकेशन आपको कहां मिलेगी, आपको फर्स्ट फिंगर में मिलेगी, इंडिकेटेड फिंगर फर्स्ट, सेकंड और थर्ड में कुछ भी नहीं मिलेगा, ठीक है। आप फर्स्ट में ऑब्जर्व कर लीजिए, उसके बाद फर्स्ट को उठाकर सेकंड और थर्ड में लगा कर रखते रहिए, देखते रहिए, आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। लेकिन फिर आप सेकंड और थर्ड को हटाकर केवल फर्स्ट फिंगर को आप पर्टिकुलर रीजन पर इस प्रकार से रखेंगे दोस्तों, ठीक है। ये पूरा प्रोटोकॉल जनरेट करता है दोस्तों। आप इस तरह से रखना है आपको, अंगूठे के साइड से फर्स्ट फिंगर होना चाहिए, ठीक है। आप जब रखेंगे तब आपको नजर आएगा कि फर्स्ट फिंगर पर इंपल्सेस पल्स के रीडिंग आपको ज्यादा मिल रही है। Then you got this is a nervous patient, यानी नर्वस सिस्टम से रिलेटेड इसमें प्रॉब्लम नजर आ रही है दोस्तों। तो इलेक्ट्रोहोम्योपैथ रेमेडी क्या है? Only two remedies which is directly indicated in nervous system, first R F one and second R W, ठीक है। पहली एफ वन, सेकंड डब्ल्यू, ये दो रेमेडी होती है जो आपके हर प्रोटोकॉल में लेना है, ठीक है।
अब जब आपको मैं चार प्रोटोकॉल बताऊँगा ना, general tonic, natural tonic, power booster और lympho booster, these four protocols are also made for these topics. इन्हीं टॉपिक्स के ऊपर दोस्तों मैंने वो चार प्रोटोकॉल बनाए। There may be no chance to, आप किसी भी प्रकार से किसी भी चांस को मिस नहीं कर सकते। आप इन्हीं चार प्रोटोकॉल में से किसी भी एक प्रोटोकॉल या दो प्रोटोकॉल को यूज करके टेम्परामेंट देखने की झंझट ही खत्म कर दोगे दोस्तों। आपको टेम्परामेंट देखने की जरूरत ही नहीं। क्यों नहीं? आप समझ जाओगे। ये तीन चीज बता दूँ उसके बाद आप खुद समझ जाओगे दोस्तों। पहला आपको नर्वस मैंने बता दिया फर्स्ट फिंगर के लेवल पर। दूसरा फिंगर होता है सेंगुइन टेम्परामेंट के लिए, ब्लड के लिए, ठीक है। ये ब्लड मतलब पूरी बॉडी में जो ब्लड का सर्कुलेशन हो रहा है, यानी ब्लड कहाँ बन रहा, कौन सा पार्ट इसको उपयोग कर रहा, कौन सा पार्ट इसको एक्सक्रीट कर रहा, बाहर निकल रहा, कौन सा पार्ट है, उसी के अकॉर्डिंग आपको हार्ट देखने को मिलता है। ब्लड यानी सर्कुलेटरी सिस्टम, और ये होता है दोस्तों हार्ट, हार्ट से लिंक होता है क्योंकि पंप करने का काम हार्ट करता है। हार्ट की पूरी एक्टिविटी बता देती है कि पल्पिटेशन है, आपको टेकीकार्डिया है, ब्रेडिकार्डिया, कौन सी कंडीशन जनरेट हो रही, उसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर फंक्शंस देखने को मिलता है। इसीलिए जो मिडिल फिंगर होती है ना, वो मिडिल फिंगर यहाँ पर इन्वॉल्व होती है दोस्तों, और मिडिल फिंगर आपको पूरे सिम्टम देगी। यानी आपके फर्स्ट फिंगर में कुछ नहीं मिलेगा, आपके थर्ड फिंगर में कुछ नहीं मिलेगा। आप जब से, अ, मिडिल फिंगर को वहाँ पर टच करते हैं, एकदम से पल्स जंप करती हुई महसूस होती है। डायरेक्टली आपको समझ जाना चाहिए कि इसको हार्ट या हार्ट से रिलेटेड जो ऑर्गन्स होते हैं वो ऑर्गन टिपिकली वहाँ पर अफेक्टेड है दोस्तों। और आपको सिंपल फोर मेडिसिन में पूरा प्रोटोकॉल जनरेट कर जाता है, A one, A two, A three और ए फोर, क्योंकि ये एंजाइटी को ग्रुप से जुड़ा हुआ है और सेंगुइन टेम्परामेंट का मतलब होता है दोस्तों ब्लड से रिलेटेड सेंगुइन टेम्परामेंट, ठीक है। लिम्फ और ब्लड, ठीक है, दो सिस्टम हम यूज कर रहे हैं। यहाँ पर नर्वस सिस्टम मिक्स टेम्परामेंट में यूज कर रहे हैं दोस्तों। तो सेंगुइन जो होता है वो हार्ट के लेवल पर होता है और मिडिल फिंगर उसका इंडिकेशन होता है। और इसकी medicine only four medicine, A one, A two, A three और ए फोर। इनमें से तीन में से A one, A two, A three में से एक और बी, ये टॉप मोस्ट रेमेडीज होती है दोस्तों, जो डायरेक्टली यहाँ पर इंडिकेट करती है कि आपकी मेडिसिन ये होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। ये आपके लिए बहुत ब्रिलियंटली प्रोटोकॉल यहाँ पर साबित होता है दोस्तों। तीसरा होता है दोस्तों लिम्फेटिक टेम्परामेंट। जब लिम्फेटिक टेम्परामेंट की बात आएगी तो आपका जो थर्ड फिंगर है दोस्तों, ठीक है, ये थर्ड फिंगर दोस्तों आपके लिए सबसे बड़ा रोल अदा करेगा दोस्तों। और ये थर्ड फिंगर होता है लिम्फ को मतलब डायग्नोस करता है, लिम्फेटिक सिस्टम को बताता है कि आपके बॉडी में जितने भी लिम्फ यानी न्यूट्रिशन पहुंचाना, न्यूट्रिशन को बनाना, बनाने तक जितना काम डिस्टर्ब हो रहा है यानी डाइजेस्टिव ट्रैक्ट, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट का फंक्शन डिस्टर्ब हो रहा है, आप मान के चलिए थर्ड फिंगर पर आपको मैसेज मिलता चला जाएगा। और यही कारण है दोस्तों, जब इस प्रोटोकॉल के लेवल पर ये थ्योरी डॉक्टर अजीत जी की है। आप यहाँ पर आप देखोगे तो फ़र्स्ट, सेकंड और थर्ड लेवल का डायग्नोसिस मैंने बताया। यहाँ पर लिम्फेटिक टेम्परामेंट में दो ग्रुप का बहुत इंपॉर्टेंट होता है, एक स्क्रोप्लोसो ग्रुप अर्थात S one, S two, S three, S four ऐसे लगाकर एस थ्री स्लैश तक, और दूसरा होता है लिम्फेटिको एल वन और एल टू, दोनों एक दूसरे के कंबाइंड है दोस्तों, ठीक है। इनका काम, एक का काम होता है लिम्फ को प्रोड्यूस करना, उसको प्रॉपरली सर्कुलेट करवाने में मदद करना, और सर्कुलेशन का काम होता है लिम्फेटिको ग्रुप का, वहाँ पर सेल में प्रॉपर पहुंचाना, पूरी मेटाबॉलिक प्रोसेस को कंप्लीट करना, वापस वेस्टेज मटेरियल को बाहर लाना, ये काम लिम्फेटिको, इसीलिए लिम्फेटिको ग्रुप को मिडिल मैन कहा जाता है स्क्रोप्लोसो ग्रुप और एंजाइटिको ग्रुप के बीच में। और इसीलिए दोस्तों जब आप इन पर्टिकुलर प्रोटोकॉल्स को समझ लेते हो, ये सिंपल थ्योरी है दोस्तों, सिंपल थ्योरी केवल ये बताएगा कौन सा ऑर्गन का सिस्टम आपका अफेक्टेड है, ऑर्गन नहीं बताएगा, ठीक है, कौन सा सिस्टम अफेक्टेड है आपको डायरेक्टली बता देगा। और इसी के अकॉर्डिंग जब आप ट्रीटमेंट करोगे बहुत इजीली ट्रीटमेंट हो जाएगा दोस्तों। कैसे होगा समझने की कोशिश कीजिए दोस्तों। जब सेंगवाइन पेशेंट आता है दोस्तों, ठीक है, अगर आप टेम्परामेंट देखते हो मिक्स्ड होता है, तब जब सेंगवाइन पेशेंट लिम्फेटिक सिम्टम्स का लक्षण लेकर आता है दोस्तों, तो तब थर्ड फिंगर जंप करने लग जाती है। याद रखिएगा, जब सेंगवाइन पेशेंट लिम्फेटिक सिस्टम का लक्षण लेकर आता है तो जो थर्ड फिंगर होती है ना, वो जंप करने लग जाती है दोस्तों, ठीक है, मिडिल फिंगर के बजाय। याद रखिएगा, जब मिक्स्ड होगा तब मिडिल फिंगर के बजाय वहाँ पर जो थर्ड फिंगर होती है वो जंप करने लग जाएगी दोस्तों। और जब लिम्फेटिक पेशेंट यहाँ पर सेंगवाइन सिम्टम लेकर आता है, मतलब उल्टा, जब लिम्फेटिक सिस्टम सेंगवाइन टेम्परामेंट मतलब लक्षण लेकर आता है तो मिडिल फिंगर जंप करने लग जाती है दोस्तों थर्ड फिंगर की जगह। यानी ये दो चीजें आपको वहाँ पर टैली करना है, ठीक है। पहली फिंगर नर्वस टेम्परामेंट को बता रही है, दूसरी सेंगवाइन को, और तीसरी जो होती है वो आपके लिम्फेटिक टेम्परामेंट को। लेकिन इसमें दोनों में मिक्स टेम्परामेंट जब देखना होगा आपको देखने को मिलेगा। जब मिक्स टेम्परामेंट होगा तो आपको दोस्तों जब आपके second finger middle finger jump करती है तो लिम्फेटिक टेम्परामेंट सेंगवाइन टेम्परामेंट में आ जाता है, और जब सेंगवाइन टेम्परामेंट में वहाँ पर लिम्फेटिक टेम्परामेंट में आता है दोस्तों, तो ये दोनों प्रोसेस होती है, यानी वहाँ पर आपकी फिंगर जंप करती है। फिर बार फिर से बता रहा हूँ, एक बार समझ लीजिए दोस्तों, जब सेंगवाइन पेशेंट लिम्फेटिक सिम्टम या लक्षण लेकर आ रहा है दोस्तों, ठीक है, यानी दोनों मिक्स हो गए। अब डोमिनेंसी किसकी है, उस जो डोमिनेंसी लेकर आ रहा उस डोमिनेंसी वाली लेयर पर फिंगर पर आपकी वहाँ पर जंपिंग शुरू हो जाएगी दोस्तों। यानी जब थर्ड फिंगर जंप करती है दोस्तों, तो थर्ड फिंगर तो आपने स्पेशल देखा कि ये तो लिम्फेटिक टेम्परामेंट के, ठीक है, लेकिन जब सेंगवाइन पेशेंट लिम्फेटिक सिस्टम लेकर आ रहा है तो डेफिनेटली थर्ड फिंगर वहाँ जंप करने लगती है दोस्तों मिडिल फिंगर के बजाय, ठीक है। लेकिन जब लिम्फेटिक पेशेंट याद रखिएगा, जब लिम्फेटिक पेशेंट वहाँ पर सेंगवाइन सिम्टम लेकर आता है दोस्तों, तो सेंगवाइन सिम्टम को लेकर आएगा तो जो थर्ड फिंगर होगी दोस्तों, ठीक है, वो जंप नहीं करेगी, उसकी जगह मिडिल फिंगर जंप करने लग जाती है। और यही कारण है दोस्तों, इसी के अकॉर्डिंग हम लोग जान लेते हैं कि ये पेशेंट मिक्स टेम्परामेंट का है। लेकिन और कई कैरेक्टर होते हैं, वो सारे कैरेक्टर मैं आपको बताना चाहता हूँ, इसलिए आपको सिस्टम वाइज बताना चाहता हूँ, ठीक है। आप इतना सा सीख लीजिएगा, इसको स्टडी कीजिएगा, दो से तीन बार रीडिंग करिएगा, आप समझने की कोशिश कीजिएगा। आप नहीं समझ में आता आप मुझे पूछिएगा, जब हमारा क्वेश्चन आवर होता है उस समय पूछिएगा, मैं आपको गाइड करूंगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर बहुत सारी चीजें होती है। जब आप नर्वस सिस्टम को टेली करते हो तो आपको पूरा नर्वस सिस्टम का नॉलेज होना चाहिए, और इसीलिए मैंने 16 महीने का कोर्स डिजाइन किया है और 16 महीने के कोर्स में नर्वस सिस्टम के पूरे तीन महीने रखे हैं। पूरे तीन महीने में पूरा नर्वस सिस्टम बताया जाता है, जिसमें एक एक पार्ट कैसे काम कर रहा है, हम उसको कैसे प्रभावित कर सकते हैं और हमारी इलेक्ट्रोहोम्योपैथ रेमेडी का बिहाफ क्या कहता है, कैसे वहां पर काम करता है। दोस्तों ये यूनिक सिस्टम हमने पैदा करा है जो पूरे इलेक्ट्रोहोम्योपैथी इतिहास में शायद पहली बार हमारी फैमिली ने चालू किया है। दोस्तों जब ऑर्गन और सिस्टम की नर्व की सभी जंक्शन को आप देखोगे तो नर्वस सिस्टम कवर करता है दोस्तों, ठीक है। कैसे आप देखो junction, mind, brain, cranial nerve, sympathetic nerve, parasympathetic nerve, spinal nerve, facial nerve, vagus nerve, optic nerve, ये डायरेक्टली अफेक्टेड होती है नर्वस सिस्टम से। और मैटीजी ने इसी साइंस का उपयोग करके एक्सटर्नल एप्लीकेशन जब बनाया तो एक्सटर्नल एप्लीकेशन से ही मैक्सिमम डिसीज क्योर हो रही है। हम लोगों ने नया ग्रुप इजाद किया, हम लोगों ने, हमारी एज फैमिली ने, हमने वर्क किया, हमने स्मेल थेरेपी इजाद किया, हमने स्मेल इलेक्ट्रोहोम्योपैथी मेडिसिन के स्मेल से जादू करना सीखने लग गए हम दोस्तों। किसी को पेट दर्द हो रहा था, हमने स्मेल करा दिया, पांच मिनट बाद पेशेंट बोलता है सर पेट दर्द तो गायब हो गया, आपने क्या करा? मैं तो डेढ़ घंटे दो घंटे से प्रभावित हूँ, आपने केवल स्मेल करा प्रभावित हो गया, ठीक है। ये हमने क्रिएट किया। कई व्यक्ति बोलते हैं सर हमको तो पांच पांच आठ आठ साल हो गए हमारी नाक बह रही है, हमने ट्रीटमेंट किया कोई हमको फर्क नहीं मिला, आपने क्या स्मेल करा दिया, मुझे चौबीस घंटे में मेरी नोज ओपन हो गई, हाउ इट इज पॉसिबल? ये केवल और केवल इलेक्ट्रोहोम्योपैथ से पॉसिबल है दोस्तों। Most welcome in our EH family. हम ईएच फैमिली के इस लेवल को मेंटेन करेंगे और आप लोगों को वो चीज सिखाएंगे दोस्तों जो आपका पैसा कभी फिजूल नहीं जाने देगा, ठीक है। जितना आप पेमेंट कर रहे हो उससे दस गुना ज्यादा हम लोग सिखाने की मेहनत कुद्दत करेंगे। अब आपके ऊपर है कि आप कितना सीखते हो दोस्तों। याद रखिएगा मेरे साथ लगातार मेहनत करते रहिएगा, टॉपिक वाइज टॉपिक क्लियर करते रहिएगा। बाद में अगर आपने क्वेश्चनिंग किया तो ना मैं जवाब दूंगा और ना आपको कोऑपरेट करूंगा, क्योंकि आप आलसी करेंगे ना तो आपका जीवन आलसी के लेवल पर चला जाएगा। और अगर आप अपडेट करते रहेंगे तो जैसा मैंने कहा है, अपडेशन करने वाला, अपने आप को अपडेट करने वाला कभी फेल नहीं होगा, कभी फेल नहीं होगा। चार महीने बाद आप अगर पांच पेशेंट रोज देखते हैं तो बीस पेशेंट रोज देखेंगे आप, ये मेरा प्रॉमिस है आपसे। लेकिन आपको गट्स पैदा करना पड़ेंगे दोस्तों। तो आपको क्लियर पता है, नर्व के 43 पेयर्स के द्वारा बॉडी के प्रत्येक पार्ट से सेंट्रल नर्वस सिस्टम कनेक्ट रहता है, आपको पता है दोस्तों, और जिनको नहीं पता वो सीख लीजिए।
हमारे बॉडी में नर्वस सिस्टम के 43 पेयर्स होते हैं, ठीक है। पेयर्स मतलब जोड़े। आप जब ब्रेन से देखते हो तो आपके स्कल से यहाँ पर सर्वाइकल तक आने वाली 12 क्रेनियल नर्व्स होती है और वो 12 क्रेनियल नर्व्स के पेयर आपके ब्रेन से स्पाइनल कॉर्ड को कनेक्ट करने का काम करता है दोस्तों। इसके बाद में जब 12 पेयर ब्रेन से बॉडी तक वहां पर कंप्लीट अपना कोर्स करता है, उसके आगे का काम होता है 31 पेयर्स ऑफ स्पाइनल नर्व। आपके जो स्पाइनल कॉर्ड होता है उस स्पाइनल कॉर्ड से दोनों तरफ राइट और लेफ्ट में आपके पेयर्स नर्व के निकलते हैं, जो पूरी बॉडी को इवन स्पाइनल कॉर्ड को बैक साइड से और फ्रंट साइड से आपके, अ, स्पेशली आपके एब्डोमिनल ऑर्गन को दोस्तों कनेक्ट करते हैं। और यही है दोस्तों जो पूरी बॉडी में लगभग 45 माइल्स नर्व पाई जाती है। सुन लीजिएगा आप कान खोल के, 45 माइल्स नर्व पाई जाती है या फैली रहती है दोस्तों। और हमारे सर्कुलेटरी सिस्टम की जो टोटल लेंथ होती है दोस्तों वो गजब की होती है, यानी उसको डिवाइडेशन में अगर हम देखा जाए ना दोस्तों तो 60,000 माइल्स में फैली रहती है। यदि उसको लंबा किया जाए और चेक किया जाए तो 60,000 माइल्स के रूप में फैली रहती है। और इसी तरह दोस्तों अपनी बनावट अपनी पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में भी वो देखने को मिलती है, जो कि उसी प्रकार के मोटर, सेंसरी और ऑटोनॉमिक नर्वस सप्लाई की वहां पर बनी होती है। और मैटी जी ने इसी चीज की स्टडी करके इसे वहां पर एक्सटर्नल एप्लीकेशन के रूप में यूज किया। और यही कारण है, एकमात्र साइंस है जो इलेक्ट्रोहोम्योपैथ 45 पॉइंट्स यानी पूरी बॉडी के 45 पॉइंट्स की स्टडी करता है और उसी 45 पॉइंट्स की स्टडी के अकॉर्डिंग दोस्तों पूरी बॉडी को केवल एक्सटर्नल अप्लाई के माध्यम से ठीक करता है। इसका सबसे उदा-, बड़ा उदाहरण बता रहा हूं दोस्तों, हमारे कई सीनियरों ने मेहनत करके बनाया है, हमने नहीं बनाया, हमारे कई सीनियरों ने मेहनत किया है दोस्तों। उन्होंने देखा कि किसी को अगर पेन हो रहा है, एब्डोमिनल पेन हो रहा है, बिस्तर पर लेटा दिया और लेटाने के बाद अम्बिलिकल कार्ड जो नाभि होता है उस नाभि में वरवन और डब्ल्यू, वरवन और वाई की एक एक ड्रॉप डाल दिया, ओनली वन वन ड्रॉप्स, वरवन और वाई की एक एक ड्रॉप डाल दिया। दोस्तों आप रिजल्ट देखिएगा, आफ्टर 10 मिनट्स पेशेंट बोलता है there may be no abdomen pain, वहां पर कोई भी एब्डोमेन पेन मुझे नहीं है, यानी आपने एक डोज में पेशेंट्स की कंडीशन को कंप्लीट कर दिया। ये रिजल्ट मिलता है हमारे इलेक्ट्रोहोम्योपैथ के बिहाफ पर दोस्तों। दूसरी बात, कोई पेशेंट अनकॉन्शियस हो गया, कहीं भी हो गया, जादू देखना है, अनकॉन्शियस हो गया, ठीक है, जादू देखना है, दोनों नाक में, दोनों नॉस्ट्रिल्स में एस वन की एक एक ड्रॉप और आर ई की एक एक ड्रॉप डाल दीजिए, ठीक है। जैसे ही वो स्मेल करेगा ना, इंटरनल अंदर खींचेगा ना दोस्तों, आप देखिएगा result within five to ten minutes note down कर लीजिएगा, फाइव टू टेन मिनट्स। अगर कोई इंटरनल इंजुरी नहीं है तो ही करिएगा, अगर कोई इंटरनल इंजुरी नहीं है और वो अनकॉन्शियस है, केवल एस वन आर ई की वन वन ड्रॉप आप एड कर दीजिएगा, दस मिनट के अंदर पेशेंट होश में आ जाएगा दोस्तों। और ये बिहाफ बताता है कि हाँ साहब आपने कितना इंटरनल मेडिसिन का यूज किया, और यही रिजल्ट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा दोस्तों, ठीक है। तो यही चीज मैं बताऊंगा, किसी का हेडेक हो रहा है, बहुत सीवियर हेडेक हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं, आप डब्ल्यू को आर एस में बनाइए डी फोर में, और पांच पांच ड्रॉप आप स्मेल करने को दे दीजिए। आप देखिएगा, मैंने कहा नर्वस सिस्टम में एफ वन डब्ल्यू काम करता है, डायरेक्टली बता रहा हूं। इसीलिए आप नर्वस सिस्टम से रिलेटेड कोई भी चीज होगी, आप वहां पर डब्ल्यू का स्मेल करा के देखिएगा, कोई से भी पार्ट में, जिस पार्ट के ऑर्गन के लेवल पर जाना है आप यूज करके देखिएगा, आपको रिजल्ट नजर आ जाएगा दोस्तों। इसीलिए नर्वस सिस्टम का बहुत बड़ा रोल नजर आता है। कितना भी बड़ा पैरालिसिस का केसेस हो दोस्तों, कितना ही पुराना क्यों ना हो, हम लोग 60 टू 70 परसेंट उसको ठीक कर सकते हैं। मैं पूरा 100 परसेंट की बात नहीं करूंगा, क्योंकि बहुत सारी नर्व इतनी डिजनरेट हो चुकी होती है, डिस्ट्रक्ट हो चुकी होती है, उनको रिजनरेट करना बहुत मुश्किल होता है। लेकिन हम कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि पेशेंट इतना लंबा आपको कॉपरेट नहीं करेगा, और जब कॉपरेट कर जाता है दोस्तों तो वो खुद भी सोचेगा कि नहीं यार बहुत अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं, हम तो कंटिन्यू करें। बिल्कुल आप कंटिन्यू करिए दोस्तों। दूसरा होता है सर्कुलेटरी सिस्टम। तो दोस्तों सर्कुलेटरी सिस्टम के अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूं, कई लोग स्किन डिसीज का ट्रीटमेंट हमारे इलेक्ट्रोहोम्योपैथिक ग्रुप में करते हैं, बस वो एक ही चीज बोलते हैं, अरे सर इसमें रिजल्ट नहीं आ रहा, पंद्रह दिन में रिजल्ट, पंद्रह दिन हो गए मेडिसिन, बीस दिन में हो गए। उनको कॉन्सेप्ट ही नहीं है, उन्होंने कभी फिजियोलॉजी पढ़ा ही नहीं है, उन्होंने कभी फिजियोलॉजी, एनाटॉमी, पैथोलॉजी को समझने की कोशिश की नहीं है। दोस्तों मैं क्लियर कट कर दूं, पैरालिसिस भी जल्दी ठीक हो जाएगा बजाय स्किन डिसीज के। ऐसा क्यों? हार्ट से सर्कुलेशन में जो ऑर्गन जितनी दूर होता है उसको ठीक होने में भी उतना समय लगता है। ठीक है, एक तो स्किन डिसीज को एकाएक ठीक नहीं होती। स्किन डिसीज में आपका इंटेस्टाइन में इंप्योरिटीज मौजूद होती है, आपके बॉडी के ऑर्गन्स में जगह जगह पर, छोटी छोटी जगह पर इंप्योरिटीज मौजूद होती है। जब तक वो इंप्योरिटीज वहां से निकल निकल के ब्लड सर्कुलेशन के माध्यम से प्यूरिफाई नहीं होगी, आपका कोई भी स्किन डिसीज क्योर नहीं होगा। आप कभी दावा मत करिए कि मैं अर्टिकारिया एक दिन में ठीक कर दूंगा, मैं एक्जिमा ऐसा ठीक कर दूंगा, मैं सोरियासिस ऐसे, दोस्तों फेल हो जाओगे आप, आपकी जुबान गलत हो जाएगी, आप झूठ बोल रहे हो। ठीक है, आप कभी भी प्रोग्रेस नहीं करोगे। आप क्लियर बोलो कि साहब ऐसा ऐसा कंडीशन है, स्किन डिसीज सबसे लेट ठीक होती है, आपकी इच्छा हो इसमें साल भी, भी लग सकते हैं, दो साल भी लग सकते हैं। आप दो से तीन महीने लो, आपको रिजल्ट आना शुरू हो जाएगा। जैसे रिजल्ट आएगा आपको लग जाएगा कि मैं ठीक हो जाऊंगा, आप उसको कंटिन्यू करिएगा। ठीक है, इसीलिए मैं क्लियरली बता रहा हूं आपको, जब ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम की बात आती है तो आपको पता होता है हार्ट, आर्टरीज, कैपिलरीज, ब्लड के वेन्स, ये जो ब्लड के बनने और सभी वेस्कुलर सिस्टम से कांटेक्ट में रहता है दोस्तों, यानी सारे लेवल पर। और इसका जो प्रयोग करते हैं, जो सारे ऑर्गन प्रयोग करते हैं, ठीक है, आप जब प्यूरिफाई करने जाते हो या एक्सक्रीशन करने जाते हो तो कौन करता है? लंग्स और किडनी। ठीक है, तो यहां पर जब सर्कुलेटरी सिस्टम में आएगा तो हार्ट और उसकी पूरी चैनल जहां पर ब्लड बनता है वो भी, और जो उसको प्यूरिफाई करके एक्सक्रीट करता है वो भी, यानी लंग्स और आपकी किडनी भी इसी लेवल पर आ जाएंगे सर्कुलेटरी सिस्टम के। इसीलिए आपको ध्यान रखना है दोस्तों, इसीलिए मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं, जो बहुत बारीकी से आप स्टडी कीजिएगा और आपके रिजल्ट देखिएगा दोस्तों। हमारे सीनियर ग्रुप के मेंबर्स वही रिजल्ट ले रहे हैं जो आप करना चाहते हो।
जब हम लिम्फेटिक सिस्टम की बात करते हैं, आपको क्लियरली समझा रहा हूँ, जब लिम्फेटिक सिस्टम की बात करते हैं दोस्तों, तो सबसे पहले जो मैं ये बता रहा हूँ, ये फ़र्स्ट स्टेप के चैप्टर बता रहा हूँ कि आप जब पल्स डायग्नोसिस करेंगे तो फ़र्स्ट चैप्टर में आपको क्या क्या समझना है दोस्तों। लिम्फ यानी लिम्फ न्यूट्रिशनल या ये कहें डाइजेस्टिव सिस्टम के साथ संबंधित रहता है, ठीक है, जो mouth, tongue, tonsils, throat, oesophagus, epigastrium, hypogastrium, intestine, colon और एनल कैनाल से प्रारंभ होता है दोस्तों, ठीक है। और इसमें जो सपोर्टिव ऑर्गन होते हैं वो होते हैं liver, spleen, gall bladder, pancreas, digestive system के सभी ऑर्गन, इंडोक्राइन सिस्टम के सभी ऑर्गन, वेन्स और पूरा लिम्फेटिक चैनल यहाँ पर इन्वॉल्व होता है। जब मैंने आपको सर्कुलेटरी सिस्टम बताया वहाँ वेन नहीं आएगा, याद रखिएगा, यहाँ पर लिम्फेटिक सिस्टम में वेन आएगा, यानी पोर्टल सर्कुलेशन या वेस्टेज मटेरियल को बाहर लाने का जो पूरा फंक्शन होगा वो वीनस चैनल के माध्यम से आएगा। वहाँ पर लिम्फेटिक ग्रुप की, स्क्रोफुलस ग्रुप के मेडिसिन नजर करेगी, ठीक है, याद रखिएगा। ये चीज अगर आप समझ गए, ये फ़र्स्ट स्टेप की चीज मैंने बताई दोस्तों, ठीक है। अब सेकंड स्टेज देखिए दोस्तों, आप कैसे डायग्नोस करोगे पल्स, बहुत क्लियरली बताने चाह रहा हूँ दोस्तों। सेकंड स्टेप में जब जाओगे, हमेशा दिखने वाले लक्षणों को आप नोट करें। पेशेंट जो बोलता है कि मुझे ये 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 चीज हो रही है, आप उसको नोट डाउन करें दोस्तों। और पेशेंट की फुल हिस्ट्री लेना चाहिए पूरी, पहले से लगाकर अब तक क्या क्या हो चुका है, जिससे पेशेंट की डिसीज को, रूट कॉज को आपको कट करके डायग्नोसिस करने में मदद मिले। यानी फालतू सिम्टम को नोट डाउन करने की जरूरत नहीं है, जो इंपॉर्टेंट सिम्टम्स हैं, जो वो बता रहा है, जो किसी न किसी ऑर्गन के डिफेक्टिव प्रोसेस को बता रहा है, उसके फंक्शन में डिफेक्ट्स को बता रहा है, उसको नोट डाउन कीजिए दोस्तों। कैसे करोगे, कैसे बताएगा भाई, कैसे नोट डाउन करोगे भाई, क्या चीज नोट डाउन करना है। पेशेंट बोल रहा है साहब मुझे यहाँ पर बहुत ज्यादा पेन हो रहा है, ठीक है, ये पेन यहीं पर बना रहता है। दूसरा पेशेंट बोलता है नहीं साहब यहाँ पेन नहीं, मुझे यहाँ होता है लेकिन रिकरेंट होता है, कभी इधर भी हो जाता है, कभी उधर भी हो जाता है, उधर भी हो गया ना अंतर। इसलिए याद रखिएगा, आप पेन जब बताता है तो आप नोट कीजिए कौन से पार्ट का, उस पार्ट का नाम नोट डाउन कीजिए दोस्तों। वो बोलता है साहब मुझे आँखों के नीचे स्वेलिंग आ रही है, मुझे एंकल में स्वेलिंग आ रही है, मुझे हैंड के बैक में स्वेलिंग आ रही है, मेरी बॉडी में एब्डोमेन में स्वेलिंग आ रही है, मेरे टेस्टिस में स्वेलिंग आ रही है, मेरे सिर में कहाँ स्वेलिंग आ रही है, ठीक है। ये इन्फ्लामेशन का बहुत बड़ा पार्ट है, पेन और स्वेलिंग को आपको नोट डाउन करना है, ठीक है। तीसरा, डायरिया हो रहा है, डायरिया अकेले हो रहा है या कॉन्स्टिपेशन के साथ हो रहा है, यानी दो चार दिन दस्त साफ नहीं हो और फिर हुए तो पतले दस्त पंद्रह सोलह बार हो गए, ये हो रहा है, या केवल डायरिया हो रहा है लगातार एक एक दिन में पंद्रह पंद्रह बीस बीस बार पानी जैसे, चावल के पानी जैसे आपको दस्त हो रहा है दोस्तों। अगर ये हो रहा है तो दोनों का डिफरेंस होता है, आप उसको नोट डाउन कीजिए दोस्तों।
तीसरा, चौथा होता है कॉन्स्टिपेशन, यानी कब्ज हो रहा है, भाई मुझे दस्त ही नहीं साफ हो रहा है और कोई प्रॉब्लम नहीं, मुझे दस्त ही नहीं साफ हो रहा है, ठीक है, दस्त साफ नहीं हो रहे तो पोर्टल वीनस चैनल पर उसको प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है, आंतों में ड्राइनेस आ रही है, पानी कम पी रहा है, फाइबर डाइट कम ले रहा है, ये सब हम जानते हैं, ठीक है। इसीलिए ये चीजें हमें बाद में पेशेंट को गाइड करना है, लेकिन सबसे पहले डायग्नोसिस बनाना है दोस्तों, ठीक है, ये चीजें देखना है आपको। दूसरी बात, पेशेंट बोलता है साहब मुझे तो हमेशा रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की प्रॉब्लम है, एलर्जी होती है, मेरी नाक बहती रहती है, ठीक है, चलो नाक बहती रहती है वो ठीक है, खांसी भी आती है क्या सर? कभी कभी आती है। और एक पेशेंट बोलेगा नहीं सर मुझे नाक वाक नहीं बहती, मुझे हमेशा खांसी आ जाती है, ठीक है। ये पूरा चैप्टर आपके डायग्नोसिस में शामिल होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। जब आप डिस्चार्ज की बात करते हो, बॉडी में कई डिस्चार्ज होते हैं, नोज से भी होते हैं, कान से भी ओटेरिया के रूप में होते हैं, ठीक है। आप देखो बहुत ज्यादा म्यूकस निकल के एक्सपोर्टेट होता है, कफ निकलता है, कभी कभी काला पीला हरा किसी भी कलर का हो सकता है। इसी प्रकार आप देखो कई बार मेल को स्पर्मेटोरोया हो जाता है, यानी नाइट पोल्यूशन हो जाता है। कई बार आप देखो लेटरिन के से पाइल्स के जब स्टार्टिंग पीरियड होता है, म्यूकस का सिक्रेशन होता है और ये म्यूकस ही वहां पर जाकर एनस की वाल को इरिटेट करता है, जिसके कारण ईचिंग आती है। ये सारी चीज होती है वहां पर दोस्तों। यूरिन में देखो, यूरिन में पस पॉइंट आ रहा है, ये सब डिस्चार्जेस के लेवल पर आपको डायग्नोसिस करना है, आपको क्लियर समझ में आ जाएगा विच ऑर्गन इज इन्वॉल्व, कौन सा ऑर्गन यहाँ इन्वॉल्व है आपको पता लग जाएगा दोस्तों। लिथार्जी, पेशेंट बोलता है साहब मुझे सुस्ती आ रही। अब लिथार्जी सुस्ती आ रही मतलब सुस्ती इसलिए आती है कि जब आपकी बॉडी में न्यूट्रिशन नहीं पहुंच रहा, और न्यूट्रिशन अगर पहुंच रहा है तो प्रॉपर जा नहीं रहा, उपयोग नहीं हो रहा, ठीक है। अगर न्यूट्रिशन पहुंच नहीं रहा है तो वहां पर एटीपी नहीं बनेगा। एटीपी मतलब एनर्जी का एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट का प्रोडक्शन नहीं होगा, ऑक्सीडेशन के प्रोसेस नहीं होगी, आपको वहां ना ग्रोथ होगा ना रिपेयर होगा, आपको बिल्कुल सुस्ती बना रहेगा। जैसे आप खाने के बाद में आप देखो कितना सुस्ती आता है, ठीक है, आप 10 मिनट लेट लेते हो तो आपको बिल्कुल अच्छा महसूस होता है। क्यों होता है ऐसा? क्योंकि वहां पर एनर्जी का प्रोडक्शन किया जाता है, मेटाबॉलिक प्रोसेस शुरुआत होती है, इसलिए आपको कुछ समय के लिए रेस्ट दे दिया जाता है। और उसके बाद में देखो आप दोस्तों आपकी एनर्जी का लेवल बढ़ जाता है, क्योंकि एक से तीन घंटे तक स्टमक में फूड रहता है, पूरा डाइजेशन होता है, पूरी एटीपीज बनती है और वो एटीपीज आपके बॉडी में एनर्जी के वर्क के लिए स्टोर हो जाती है, और जितना भी एक्स्ट्रा मटेरियल होता है फैट और लिपिड्स के रूप में वो आपके बॉडी में स्टोर हो जाता है, जिसका जब आप भूखे रहते हो, पास करते हो, उस समय उसका उपयोग होकर एनर्जी आपको मिलती रहती है दोस्तों। ये ये चीजें आपको टेक्निकली पता होना चाहिए दोस्तों। आठवां, आपको नींद आती है कि नहीं आती, स्लीप आपके डिस्टर्बेंसेस तो नहीं है, आप ये चीज देखिएगा। अगर किसी के स्लीप डिस्टर्बेंसेस होती है, डायरेक्ट मान लीजिएगा इसको नर्वाइन प्रॉब्लम है, ठीक है। स्किन, आप स्किन के लेवल पर जाइए, उससे पूछिएगा आप कि भाई आपको स्किन में कोई प्रॉब्लम है क्या? पेशेंट बोलता है हाँ साहब देखो मेरे स्किन में ये प्रॉब्लम है, मेरे को स्किन में ये हो गया। कई बार पेशेंट बोलता है साहब देखो वीकनेस के कारण हेयर फॉलिंग होती है, डीएचटी डेवलप, डायहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन डेवलप होने के कारण किसी को हेयर प्रॉब्लम होती है। तो दोस्तों आप हेयर पर देखिए, उसके उसके नेल को देखिए आप, नेल से ही बताएगा मिनरलाइजेशन कैसा हो रहा है। अगर नेल उल्टा चपटा हो रहा है अंदर तो आप मान के चलिए कैल्शियम और जितने मिनरल्स होते हैं, जो ट्रेस एलिमेंट्स होते हैं, वो बहुत कम मात्रा में मिल रहा है। आप उनको बढ़ाइए, आप वहां पर हर प्रोटोकॉल में सी फोर को शामिल कीजिए दोस्तों, ठीक है। तो ये दोनों चीजें आपको समझ में आना चाहिए। आईज को ऑब्जर्व कीजिए आयरिडोलॉजी के अंतर्गत, आप देखिए इसकी आईज ब्लू है, ऑरेंज है, या आप स्पेशली मिक्स देख रहे हैं, ठीक है। ये कौन सी आईज है, भूरे कलर की है, ब्लैक कलर की है, आप उसी आईज के आधार पर उसका टेम्परामेंट डायग्नोस कर सकते हो दोस्तों, ठीक है। और उसी आईज के लेवल पर सीखिए कि आईज के कौन से पोर्शन में कोई स्पॉट बन रहा है, वो स्पॉट उस पोर्शन का किस हमारे बॉडी के पार्ट से लिंक करता है और वो बॉडी का पार्ट वहां अफेक्टेड होता है, आपको देखने को सीखने को मिलेगा दोस्तों। हाइपरटेंशन है, आप पूछिए उसको क्या आपको ब्लड प्रेशर है, आप चेक कीजिए हाइपरटेंशन है या नहीं, और उसके बाद ये देखिए कि आपको लो बीपी होता है, हाइपोटेंशन होता है। ये छोटे छोटे टिप्स है जो सेकंड आपका स्टेप जो होता है पल्स डायग्नोसिस का, आप सबसे पहले पल्स रीडिंग करते जाइए, उसको बोलिए आप बोलते जाओ, आप बोलते जाओ, वो बोलते जाएगा अपनी कंप्लेंट को, आप नोट करते जाइएगा। पहले पल्स डायग्नोसिस कीजिए, वो जो बोल रहा है उसको फिर नोट डाउन कीजिए आप, ठीक है। ये दोनों स्टेप आपकी पूरी हो जाती है तो आप मैक्सिमम थर्टी परसेंट का ऑब्जर्वेशन कर चुके होते हैं कि हाँ इसकी प्रॉब्लम इस ऑर्गन के लेवल पर, ठीक है। अब आपकी बात आती है, आप वहां पर देखते हो, आप पल्स डायग्नोसिस करा, उसके सिम्टम्स को कलेक्ट करा, वो जो बोल रहा है उस चीजों को कलेक्ट किया, अब आपका डायग्नोसिस कंफर्म होना शुरू होता है स्टेप थ्री में। इसका रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम है, डाइजेस्टिव प्रॉब्लम है, यूरिनरी प्रॉब्लम है, सर्कुलेटरी प्रॉब्लम है, रिप्रोडक्टिव प्रॉब्लम है, हेड से रिलेटेड प्रॉब्लम है, नर्वाइन प्रॉब्लम है, हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम है, लीवर से रिलेटेड प्रॉब्लम है, मेजर ऑर्गन स्प्लीन या किडनी से रिलेटेड प्रॉब्लम है, या आपको और कोई प्रॉब्लम नजर आ रही है, क्लियरली इंडिकेशन हो जाता है आपको क्लियरली। कुछ लोगों में प्रैक्टिकल करने के बाद में जब आपको परफेक्टनेस आ जाएगी, जैसे मैं लगभग लगभग 70 टू 80 परसेंट परफेक्टनेस के लेवल पर पहुंच गया हूं। मैं पेशेंट को कहता हूं आप चुपचाप बैठिए, मैं जरा पल्स डायग्नोसिस कर लूं फिर बात करता हूं। और पल्स डायग्नोसिस करते करते मुझे समझ में आ रहा है कि इसके फलाने ऑर्गन में प्रॉब्लम है। पेशेंट एक आया, मैंने उसको कहा भाई आपको किडनी से रिलेटेड प्रॉब्लम है, आपको स्टोन हो गया है शायद, ठीक है। पेशेंट बोलता सर आपको कैसे पता कि मेरे को स्टोन हो गया? ये डायग्नोस्टिक अप्रोच होती है जो हमें पैदा करना है, और ये हमारे लिए जादूगरी का काम होगा दोस्तों। न केवल हमारी मेडिसिन का वर्क फास्ट होगा, इवन हम गलत रेमेडी नहीं देंगे, ज्यादा रेमेडी नहीं देंगे। हमें पता है इसका किडनी का प्रॉब्लम है, आप किडनी का डायग्नोसिस कर रहे हो और डायरेक्टली मेडिसिन को सप्लाई कर रहे हो। इसलिए स्टेप थ्री होती है डायग्नोसिस की। आप डायरेक्टली फर्स्ट और सेकंड स्टेप को कॉरिलेट कीजिए, कॉरिलेट करने के बाद तुरंत मैसेज कीजिए कि इसका फलाना सिस्टम अफेक्टेड है, और सिस्टम अफेक्टेड है तो वो कौन से टेम्परामेंट में आता है आपको क्लियर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है।
चौथा, यही चीज आपको देखना है, उसके ऑर्गन और सिस्टम का जो अफेक्शन हो रहा है, ठीक है, कौन सा ऑर्गन प्रभावित, मान लो डाइजेस्टिव सिस्टम प्रभावित हुआ तो आप उस ऑर्गन और सिस्टम के लेवल पर जाओ जो वहां पर प्रभावित है, यानी उसकी एक्टिविटी को नोट करो। यानी यहां से डायग्नोसिस शुरू होता है इलेक्ट्रोहोम्योपैथ का पॉजिटिव और नेगेटिव डिसीज, यानी वो ऑर्गन यहां पर हाइपर काम कर रहा है या हाइपो काम कर रहा है, दैट इज द लॉजिक. ये लॉजिक होता है इन चार स्टेप का दोस्तों, और यहां पर क्लियर हो जाता है ये सिस्टम का, ये, ये सिस्टम प्रभावित है और इस सिस्टम का इस टेम्परामेंट से रिलेशन है। और यहां पर ये ऑर्गन, मान लो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में आपने देखा स्टमक और लीवर बहुत ज्यादा अफेक्ट है, आप देखोगे फर्स्ट में स्टमक और लीवर बहुत ज्यादा अफेक्टेड है, आप सीधा समझ जाएंगे कि metabolic disorder. S one before meal, S ten after meal, slash. तो आप जनरल टॉनिक को before meal, natural tonic after meal और स्लास के साथ जब सपोर्ट करके उससे रिलेटेड स्टमक की मेडिसिन है, ठीक है साहब, स्टमक पे एस टू सी फिफ्टीन का काम है, एस टू सी फिफ्टीन दे दिया। एक इलेक्ट्रिसिटी ऐड करना है, क्या कौन सी इलेक्ट्रिसिटी ऐड करोगे? इलेक्ट्रिसिटी ऐड करना है, आप देखिए डाइजेशन कम हो रहा, भूख कम लग रही है, आर ऐड कर दीजिए, ठीक है। बर्निंग हो रहा है, जलन हो रहा है, वहां पर कोई बहुत सारी कॉम्प्लिकेशन नजर आ रही है, बी एड कर दीजिए। आपको लगता है भाई छाले हो गए, जी एड कर दीजिए। आपको लगता है बहुत ज्यादा एसिड बन रहा है, वाई भी एड कर सकते हो दोस्तों। इसीलिए जब हाइपर या हाइपो कंडीशन के लेवल को आप डायग्नोस करना सीख जाओगे, जो मैं बताऊंगा दोस्तों, मेरा नेक्स्ट चैप्टर वही है, मंडे वही बताऊंगा आपको, ठीक है। तो जब पूरा डिटेल बताऊंगा, तीन दिन का रहेगा दोस्तों, मजा आ जाएगा आपको, पूरी चीज समझ में आ जाएगी आपको। तो जब आप हाइपर और हाइपो कैरेक्टर को जानना शुरू कर दोगे, तो हाइपर मतलब कोई भी ऑर्गन जब अपने नॉर्मल वर्क से ज्यादा काम करता है, दैट इज कॉल्ड हाइपर, ठीक है। दूसरा, जो ऑर्गन अपने नॉर्मल काम से कम काम करता है, दैट इज मींस हाइपो, ठीक है। आप जब रीनल फेलियर देखते हो, ठीक है, रीनल फेलियर देखते हो तो उसमें क्या प्रभावित होता है? किडनी। लेकिन आपको मालूम है नहीं दोस्तों, जो हमारे सीनियर्स है वो पता है, यहां पर किडनी फेलियर होने का मेन कारण लीवर है। लीवर ने प्रॉपर वर्क नहीं करा मेटाबॉलिक डिसऑर्डर के कारण, और ब्लड का बहुत गाढ़ापन हो गया, और वो ब्लड का गाढ़ापन जब फिल्टर होने के लिए रीनल सिस्टम के पास गया, किडनी के पास गया, तो किडनी के पास तो कोई चारा ही नहीं है, क्योंकि उसको तो ब्लड सर्कुलेशन तेजी से चाहिए, लेकिन किडनी के पास तो ब्लड सर्कुलेशन तेजी से जा ही नहीं रहा। अब जा ही नहीं रहा तो डेफिनेटली वहां रिजल्ट नहीं मिल रहा। और यही कारण है, लॉजिकली आप जब देखते हो, यही मेन रीजन आपको नजर आता है दोस्तों कि यहाँ पर जो पल्स डायग्नोसिस का चैप्टर है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। वो ये बताता है कि यहाँ पर ये ये सिस्टम प्रभावित है दोस्तों, और उसी के लेवल पर आप हाइपर और हाइपो फंक्शन को डायग्नोस करके सिलेक्ट करते हो कि भाई यहाँ पर रीनल में प्रॉब्लम किडनी के कारण है, और किडनी मेटाबॉलिक डिसऑर्डर के लिए जिम्मेदार लीवर को मानता है, और लीवर के कारण ही किडनी में प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। तो जब आप लीवर की रेमेडी के साथ, इसीलिए आप क्या करोगे, जब यूरिया क्रिएटिनिन देखते हो ना बड़े हुए।
यूरिक एसिड क्या करोगे? आपके पास एक काम है, या तो आप S six C six L one Y दीजिए, या आप S five C five L one Y दीजिए डी फाइव या डी सिक्स के लेवल पर। अगर आप ये देते हैं, इसका डायरेक्ट कांटेक्ट होता है दोस्तों, आप लीवर के लेवल पर काम कर रहे हो। लीवर को करेक्शन करना चाह रहे हो दोस्तों, और यही इसी कारण से वहाँ पर डायरेक्टली काम करता है। जब आप इसके साथ में A two C five G P two N one दोगे तो आप देखोगे ऑर्गन का लेवल मेंटेन होने लगेगा। लीवर के ड्राप के साथ जब आप किडनी के लेवल को मेंटेन करने लगोगे, आप देखोगे कि किडनी का काम रिलैक्स के लेवल पर हो गया है और बहुत आसानी से यूरिन का फ्लो बनने लग गया। यानी ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट बढ़ गई है, यूरिन का फ्लो बढ़ गया है, आपका प्रॉब्लम धीरे धीरे सॉल्व होने लगेगा। और जब ये प्रॉब्लम सॉल्व होने लगता है, तब रिज़ल्ट हमें पॉजिटिव अप्रोच के साथ आते हैं। तो आप जब लॉजिक ही नहीं पैदा कर पा रहे हो, आप केवल कॉपी पेस्ट कर रहे हो, यहाँ सीखा, इसने कहा था ये किडनी का लेवल है, ये दे दिया उठा के, कभी रिज़ल्ट नहीं आएगा दोस्तों। आप हमारे ग्रुप के सीनियर मेंबर से देख लीजिए कितना अपडेट हो चुका है। मुझे जो रिज़ल्ट नहीं मिला इन लोगों ने ला के दिखा दिया दोस्तों। तो मैं इसीलिए कहता हूँ, मुझे भी इतना नॉलेज नहीं है, आप मत मानिए कि मुझे नॉलेज है, मैं सीख रहा हूँ, आप भी सीख रहे हो, ठीक है, सीखते जाओ। प्रैक्टिकल में भी मैन परफेक्ट, आप जितना प्रैक्टिकल करोगे उतना परफेक्ट। इसीलिए मैं अपने लेवल पर जब भी कोई डॉक्टर को बताता हूँ, जो चीज मैंने प्रैक्टिकल की वो बताता हूँ, अन्यथा मैं नहीं बताता हूँ, मैं प्रोटोकॉल भी नहीं बता पाऊँगा दोस्तों, ठीक है। इसलिए क्लियर इंडिकेशन की बात करता हूँ। अब आता है बात, आपने डायग्नोसिस कर लिया, सब कर लिया, पल्स डायग्नोसिस, ठीक है। अब आता है डोज। दोस्तों यही चीज सबसे इंपॉर्टेंट है इलेक्ट्रोहोम्योपैथ में, आप डोज को सेट करना सीखिए दोस्तों। जब हाइपर ऑर्गन होता है, ऑर्गन या सिस्टम की जो एक्टिविटी बहुत ज्यादा होती है, तो डोज क्या करोगे आप? क्या पॉजिटिव दोगे? क्या आपको सिक्रेशन बढ़ाना? नेवर दोस्तों, आपने पॉजिटिव दे दिया ना, एग्रावेट हो जाएगा। लेकिन कई बार ऐसा होता है बाय चांस हम लोग पेशेंट को गलती से दे देते हैं और गलती से देने के बाद उस पेशेंट के सिम्टम सब बाहर आ जाते हैं, एग्रावेट हो जाते हैं। तो दोस्तों हमें नाराज होने की जरूरत नहीं है, हमें खुश होने की जरूरत है कि पेशेंट को जो मेडिसिन हमने सिलेक्ट की बिल्कुल करेक्ट सिलेक्ट की। बस ये है हमारी गलती इतनी है कि हमें नेगेटिव देना था, हमने पॉजिटिव दे दिया, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में हमें क्या करना है, जो डोज आप टेन टेन ड्रॉप दे रहे हो या जो भी डोज आपने सिलेक्ट किया है, एक कप पानी में दे रहे हो, उसको कहो बिल्कुल लाइट दो दो ड्रॉप ले और एक गिलास पानी में डाल के ले, आपने उसको मोर नेगेटिव कर दिया और जैसे ही नेगेटिव किया पेशेंट को रिजल्ट आना शुरू हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। उसके जितने सिम्टम एग्रावेट हुए थे वो सारे सिम्टम वहाँ पर चले जाएँगे। और यही कारण है दोस्तों, डोज डाइल्यूशन और लाइटर डोज के रूप में जब आप देते हो, यही कारण है डिसीज की जो कैटेगरी होती है या पेशेंट की जो आवश्यकता के अनुसार आप उसको सेट करना सीख जाओगे कि इसको मुझे पॉजिटिव देना है, इसको नेगेटिव देना। इसको मैंने, आप जब वन नाइन से रेशियो करते हो तो कुछ लोग कहते हैं वन से नाइन से वन टेन तक प्रयोग करो, वन फोर्टी सेवन से रेशियो आप यूज करते हो तो लोग कहते हैं टेन थाउजेंड तक यूज करो। मैं दोनों रेशियो का कंपेरिजन बताऊँगा।
और रिजल्ट बताऊंगा। डिस्टिल वाटर से प्रैक्टिस करने वालों का भी रिजल्ट बताऊंगा, आर एस बेस्ड आपको प्रैक्टिस करने वालों का भी रिजल्ट बताऊंगा, और दोनों का लेवल जब आप देखोगे आपको खुद समझ में आ जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पर जो डाइल्यूशन निर्धारित करना है वो लगभग फिफ्थ और सिक्स्थ डाइल्यूशन के लेवल पर जनरेट करता है, जो हाइपर की कंडीशन को बैलेंस करता है। इसीलिए दोस्तों यहाँ पर आपको फिफ्थ और सिक्स्थ डाइल्यूशन का प्रयोग करना पड़ेगा, याद रखिएगा। हाइपो कंडीशन क्या हो गई? जब किसी ऑर्गन या सिस्टम की एक्टिविटी कम हो जाती है दोस्तों, वो कम काम करता है, स्लो डाइजेशन होना, ठीक है, तो ऐसी कंडीशन में अनडाइल्यूटेड हेवी डोज आपको देना पड़ेगा, यानी डिसीज की कैटेगरी यहाँ पर निर्धारित होती है दोस्तों। और ये पेशेंट की आवश्यकता के अनुसार दोस्तों वहां पर जब देते हो तो फोर्थ डाइल्यूशन का लेवल आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है, यानी डी फोर यहाँ पर बहुत काम करेगा, याद रखिएगा दोस्तों। इसीलिए जब आप ये मेडिसिन को सिलेक्ट कर रहे होते हो तो ये डाइल्यूशन थेरेपी इसलिए काम करती है दोस्तों, ठीक है। उम्मीद है आपको समझ में आएगा। अब एक उदाहरण देकर आपको बताता हूं दोस्तों, आपको क्लियर समझ में आएगा। जब हाइपोथायराइडिज्म होता है और जब हाइपरथायराइडिज्म होता है, आप क्या इंडिकेट करते हो? जब हाइपोथायराइडिज्म होता है तो यहां पर T3 और T4 reduce हो जाता है, यानी मेन काम थायराइड ग्लैंड का होता है T3 और T4 का बनाना, लेकिन T3 और T4 नहीं बनता, थायरोक्सिन नहीं बनता, इसीलिए हाइपोथायराइडिज्म में ये कम होता है, ठीक है। ये कंसिडरेशन है, क्यों? क्योंकि पिट्यूटरी ग्लैंड से टीएसएच निकल रहा है और ये टीएसएच बार बार यहाँ पर थायराइड ग्लैंड को आकर स्टिमुलेट कर रहा है, इसलिए टीएसएच ज्यादा होता है। आपको घबराना नहीं है, आप पिट्यूटरी ग्लैंड के लेवल पर काम कीजिए, ठीक है। तो जब स्लो डाइजेशन हो जाता है, आपका मेटाबॉलिक प्रोसेस स्लो हो जाता है, वो हाइपोथायराइडिज्म के लेवल पर आता है। और हाइपोथायराइडिज्म में थायराइड ग्लैंड का टी थ्री टी फोर जो होता है रिड्यूस हो जाएगा, इसीलिए पिट्यूटरी ग्लैंड को टीएसएच सिक्रेट करना पड़ेगा ज्यादा क्वांटिटी में, ताकि भाई वो स्टिमुलेट हो। भाई कितने बार स्टिमुलेट कराएगा, मैं लगातार स्टिमुलेट कर रहा हूँ, इसीलिए वहां अब जब आप प्रोटोकॉल सिलेक्ट करोगे तो क्या होगा, S two C three L two R E, आप क्या दोगे, सीधा D five one nine ratio से, और अगर वन फोर्टी सेवन से जाओगे फिफ्थ डाइल्यूशन, ठीक है। ये प्रोटेंसी जब आप निर्धारित करना सीख जाओगे, आपका कैरेक्टर बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा, आपका पेशेंट यहाँ पर दोस्तों ये फिफ्थ नहीं फोर्थ डाइल्यूशन दोस्तों, सॉरी, तो ये, ये जो कंडीशन है इसी के अकॉर्डिंग होती है। इसके विपरीत अगर आप हाइपर में जाएंगे तो क्या होगा, वहां पर टी थ्री और टी फोर हाइपर बनेगा, बहुत ज्यादा सीक्रेट होगा, और जो टीएसएच होगा वो लो हो जाएगा, यानी पिट्यूटरी ग्लैंड की प्रॉब्लम है, थायराइड ग्लैंड की प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। ये मेन रीजन है। और जब टीएसएच लो हो रहा है और टी थ्री टी फोर बढ़ रहा है तो इंडोक्राइन ग्लैंड में मैं आपको पूरा समझाऊंगा कि ऐसा क्यों होता है और आप कितनी जल्दी क्विकली इसको कवर करते हो दोस्तों। ये पॉइंट टू पॉइंट चलने वाला काम है, ठीक है। तो यहाँ पर जब प्रोटोकॉल दोगे, यहाँ पर आपने आर ई दिया था, यहाँ पर वाई कर दो आप, यानी S two C three L two Y कर दो आप, और इसको आप दे दो दोस्तों, आप डी सिक्स में दे दो या टेंथ में दे दो, आप देखो बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलता है। पिट्यूटरी ग्लैंड का सिक्रेशन डाउन हो जाता है, ठीक है। यही चीज आपको टेबल प्रैक्टिस में सीखने का है दोस्तों। तो जब आप ये चीजें समझ जाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा दोस्तों। पांचवा स्टेप होता है आपकी प्रैक्टिस का। जब आप लाइटर और हेवियर डोज की बात करते हो दोस्तों, ठीक है, आपको पता होना चाहिए आप डोसोलॉजी, आपका डोज उस आदमी में क्या चेंज कर सकता है, या उसके लिए कोई नुकसान कर सकता है या नुकसान को रोक सकता है, वो डोसोलॉजी आपको पता होना चाहिए। तो दोस्तों जब आप यहाँ पर डोज देते हो तो उसके देने के तरीके आपको सीखना पड़ेंगे। हर डॉक्टर का अपना तरीका होता है दोस्तों, अपने अपने लेवल। कोई कहते हैं लाओ एक गिलास पानी लो, पांच पांच दस दस ड्रॉप डाल दो, लाओ एक एक चम्मच पी लेना। ये नॉन ऑथेंटिक तरीका है दोस्तों। आपको अगली बार पता ही नहीं चलेगा आपकी कौन सी मेडिसिन कौन से डाइल्यूशन से पेशेंट ठीक हुआ, ठीक है। आप कभी कंक्लूजन नहीं आओगे। हाँ, फायदा उसको हो जाएगा, उसकी कोई गारंटी, फायदा सब थेरेपी में हर कंपनी के मेडिसिन से हो जाएगा, लेकिन कंक्लूजन नहीं होगा, कभी भी क्योर नहीं होगा। इसलिए नहीं होगा कि आपने स्टेप बाय स्टेप काम नहीं करा। मैं इसीलिए आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा बता रहा हूं पल्स डायग्नोसिस का। ये स्टेप बाय स्टेप जब आप सीखते हो, सारी चीज आपके हाथ में हैंडल में हो जाती है दोस्तों, याद रखिएगा। तो सबसे पहले लाइटर डोज होता है। जब आप लाइटर डोज देते हो तो एक से तीन drop, only one to three drops जब आप मेडिसिन के देते हो, एक गिलास पानी में डाल कर देते हो, यानी आपने थर्टी एम एल मेडिसिन दिया है उसको, और जो भी मेडिसिन आपने सिलेक्ट किया और उसको कहा है कि ये एक से तीन ड्रॉप आप ले लीजिएगा और एक गिलास पानी में डाइल्यूट करके धीरे धीरे सीप बाय सीप, घुट बाय घुट आपको टेन मिनट्स में कंप्लीट करना है, दिन में तीन बार लेना है, ठीक है। ये आपका नेगेटिव डोज हो गया, लाइटर डोज हो गया दोस्तों, ठीक है। दूसरा हायर डोज, अगर आपको मेडिसिन को और ज्यादा तेजी देना है, आपने तीन से चार ड्रॉप, दस ड्रॉप, बीस ड्रॉप आपने मेडिसिन को वहां पर यूज किया, ठीक है। अब डिपेंड करता है दो तरीके से, आप एक चम्मच पानी में दे रहे हो तो तीन से चार ड्रॉप्स भी बहुत हेवी हो जाएगा। आप तीन से चार ड्रॉप एक चम्मच पानी में या दो चम्मच पानी में डाल के पीने को बोल दो आप, ये हेवी डोज हो गया। इसी को अगर आप एक गिलास पानी में एक चीज आप तीन से चार ड्रॉप डाल के दोगे तो ये लाइटर डोज हो गया। दिस इज द कॉन्सेप्ट, ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर करना पड़ेगा दोस्तों, ठीक है। लाइटर और हेवी डोज में केवल वाटर की क्वांटिटी कम या ज्यादा करके दोस्तों आप उसे लाइटर और हेवी डोज बना सकते हो, परंतु मेडिसिन की क्वांटिटी को चेंज नहीं किया जाता। याद रखिएगा इस बात को, मेडिसिन की क्वांटिटी को चेंज नहीं किया जाता। जो मेडिसिन डायरेक्टली आप एक कप में दे रहे थे वही मेडिसिन आप हेवी देना है तो आप दो चम्मच में दे दो, हेवी हो जाएगा दोस्तों, ठीक है।
ये कॉन्सेप्ट है और यही कॉन्सेप्ट बहुत आगे लेकर जाता है इलेक्ट्रोहोम्योपैथ को दोस्तों। और यही कारण है दोस्तों, जब इस प्रकार के कैरेक्टर डेवलप होते हैं तो पल्स डायग्नोसिस का लेवल बहुत ही स्ट्रांग होता है। कई कई चीज यहाँ पर समझने की है। जब आप टेबल प्रैक्टिस करेंगे तो पेशेंट पूछता है साहब आप ट्रीटमेंट कर रहे हो, ये ये मेडिसिन आप दे रहे हो, तो आपको क्या करना चाहिए, आप यहाँ पर क्या खा सकते हो, क्या नहीं खा सकते हो, परहेज क्या कराना। दोस्तों अगर आप डाइल्यूशन थेरेपी का प्रयोग करते हो, पोटेंटाइज थेरेपी का प्रयोग करते हो, तो जितना खटाई होता है, जितना सीट्रस फ्रूट होता है, ठीक है, लेमन हुआ, ओनियन प्याज हुआ, विनेगर हुआ, साइट्रिक फूड हुआ, कार्डेमोन हुआ या मिंट हुआ, ठीक है, इसका प्रयोग अगर आप न करें तो ज्यादा बेहतर है, रिजल्ट बहुत फास्ट आते हैं। अगर इनका प्रयोग करेंगे तब भी रिजल्ट आएगा, लेकिन एक से दो महीने का लेवल लेकर आएगा दोस्तों। आपको एक से दो महीना वेट करना पड़ेगा, तब आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा दोस्तों। यही चीज टेबल प्रैक्टिस में आपको स्ट्रांगली एक रेशियो देती है कि आपका जो परसेंटेज ऑफ रेशियो क्यूर करने का वो कैसा है, वो इसी डाइल्यूशन के बेस पर निर्भर करता है। अब जब इस डाइल्यूशन थ्योरी को आप अपनाते हो तो आपको पूरा पल्स डायग्नोसिस का लेवल यहाँ पर लेकर चलते हो दोस्तों। तो ये चीज आपको बहुत क्लियरली यहाँ पर समझ में आ रही है और यही कारण है आपको सारे केसेस यहीं पर डिस्कस करना पड़ते हैं दोस्तों, ठीक है। उम्मीद है आपको ये पल्स डायग्नोसिस का चैप्टर परवेज अजीतवाल सर का ये समझ में आया होगा दोस्तों। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, जिन्होंने इसको इलेक्ट्रोहोम्योपैथी में लॉन्च किया है, डॉक्टर संजीव शर्मा जी चंबा से, ग्रेट एटीट्यूड है, उन्होंने यहाँ पर बताया दोस्तों कि इलेक्ट्रोहोम्योपैथ में जो पल्स डायग्नोसिस है, यानी नाड़ी चिकित्सा जो होती है, वो इलेक्ट्रोहोम्योपैथ का एक अभिन्न हिस्सा बनाया है। और उस अभिन्न हिस्सा के लेवल पर जब हम इलेक्ट्रोहोम्योपैथी के सिद्धांत में यूज करते हैं तो ये पर्टिकुलर जो तीन, फर्स्ट और सेकंड, ये दो फिंगर के लेवल पर बनाया उन्होंने, यानी अंगूठे के पास के फर्स्ट फिंगर और मिडिल फिंगर, ये दो फिंगर के लेवल पर उन्होंने बनाया है दोस्तों। और इन्हीं दो फिंगर को आप पर्टिकुलर इन्हीं दो ऊपर और नीचे, इन्हीं दो पॉइंट पर रखकर आप डायग्नोसिस कर सकते हो। उन्होंने हमेशा बताया कि आपके नर्व्स जो होती है वो नर्व्स आपके इसी पार्ट में देखने को मिलती है और यही चीज आपके टेबल प्रैक्टिस में देखने को मिलेगा दोस्तों। जो आपकी इस पोर्शन में जब आप देखोगे ना, हैंड वाले पोर्शन में, तो ये जो फोर आर्म होता है दोस्तों, ये आर्म है, ये फोर आर्म है, ये फोर आर्म में दो बोन होती है, एक अल्ना बोन होती है, एक रेडियस बोन होती है। याद रखिएगा, जो रेडियस बोन होती है वो हमारे अंगूठे की तरफ आती है दोस्तों, ठीक है, और उसी भाग पर नर्व होती है जिसको बोलते हैं रेडियल नर्व, और उसी रेडियल नर्व पर हम लोग दोस्तों छूकर किसी भी व्यक्ति के हार्ट के धड़कन का आभास हम कर सकते हैं। और यही, यही जो नर्व होती है, यही नर्व हमें चिकित्सकों को हमेशा जांचना चाहिए, इसी के शुरुआत करना चाहिए दोस्तों। अगर हमने इसी पल्स को प्रॉपरली डायग्नोसिस करना सीख लिया तो आपको क्लियरली इंडिकेट हो जाएगा दोस्तों कि यहाँ पर कई बार इसको दबा के, कई बार प्रेशर खड़े देकर, कभी थोड़ा सा आगे तब कभी पीछे, कभी इसका ये फर्स्ट पोर्शन, ये सेकंड पोर्शन, ये थर्ड, यानी टेढ़ा उस पर रखकर, कभी सीधा सेंटर पॉइंट रखकर, कभी आड़ा रखकर, इस प्रकार से जब हम आप उपयोग करते हैं तो आप देखेंगे दोस्तों, जब आप इस प्रकार से अंडरस्टैंडिंग करके इसको स्टडी करते हैं, आपका डायग्नोसिस कंफर्म हो जाता है। और ये एक आप जब एक डायग्नोसिस करना चाहते हैं, परफेक्ट फिजिशियन बनना चाहते हैं, सबसे पहला जीत हासिल यही हो जाएगा आपको। केवल पल्स डायग्नोसिस के बिहाफ पर आप बता दोगे इस पेशेंट का कौन से ऑर्गन अफेक्टेड है दोस्तों। इसीलिए मैंने दोनों थ्योरी को यहाँ शामिल कर लिया क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर हम किसी को इलेक्ट्रोहोम्योपैथ फिजिशियन वाकई में अच्छा बना रहे हैं तो आपको ये चीज समझने का है दोस्तों। अब जब इलेक्ट्रोहोम्योपैथी में पल्स डायग्नोसिस करते हो दोस्तों, तो इलेक्ट्रोहोम्योपैथी के सिद्धांत के अनुसार जो इलेक्ट्रोहोम्योपैथी का जो उन्होंने सिद्धांत दिया उसके अकॉर्डिंग केवल दो फिंगर के माध्यम से दोस्तों, यानी इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर, इन दोनों उंगलियों के माध्यम से दोस्तों, आप ये दोनों फिंगर के माध्यम से दोस्तों आप किसी भी व्यक्ति का पल्स डायग्नोसिस कर सकते हो, ठीक है। और पल्स डायग्नोसिस करोगे तो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। उन्होंने ये जो पॉइंट नंबर एक है, ठीक है, आप जब अंगूठे को देख रहे हो, अंगूठे के तरफ का जो पॉइंट है, ये वाला पॉइंट, ठीक है, लेटरल साइड में ये पॉइंट को उन्होंने फर्स्ट मेनिस्कस नाम दिया, एक पॉइंट दिया। और जो टिप वाला पोर्शन है उसको सेकंड मेनिस्कस का नाम दिया, और जो मिडिल फिंगर के तरफ पार्ट है उसको यहाँ पर उन्होंने थर्ड मेनिस्कस का नाम दिया। इन्हीं थर्ड मेनिस्कस के लेवल पर, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड मेनिस्कस के लेवल पर पूरा टेम्परामेंट डिस्कस किया जाता है दोस्तों। अब जो दूसरा पॉइंट होता है, ये वो दूसरा पॉइंट होता है दोस्तों जो पर्टिकुलर मिडिल फिंगर के लेवल पर होता है। मिडिल फिंगर के तरफ से जो आपके इंडेक्स फिंगर की तरफ जो पार्ट था वो फर्स्ट मेनिस्कस, जो सबसे टॉप मोस्ट पार्ट था सेकंड मेनिस्कस, और जो लेटरल पार्ट है जो थर्ड फिंगर की तरफ है दोस्तों वो आपका थर्ड मेनिस्कस होता है। और ये मेनिस्कस के बिहाफ पर दोस्तों आप यहाँ पर पूरा डायग्नोसिस कंफर्म करते हैं और इसी डायग्नोसिस के लेवल पर आप किसी भी ट्रीटमेंट को जनरेट करने का काम करते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर जब आप इस लेवल को मेंटेन कर रहे हैं तो आपको याद रखना है जो इंडेक्स फिंगर है दोस्तों, ठीक है, आप यहाँ पर क्या कर रहे हो, ठीक है। तो जो तर्जनी उंगली, जो इंडेक्स फिंगर होती है, वो इनका कहना है कि डायरेक्टली ब्लड को आप एग्जामिनेशन कर रहे हो। आप इंडेक्स फिंगर के माध्यम से आप डायरेक्टली ब्लड को एग्जामिनेशन कर रहे हो, यानी दोनों उंगलियों को आपने लिया, एक विशेष अवस्था में आपने डायरेक्टली इस प्रकार से वहां पर स्टेट रखा, और स्टेट रखने के बाद आप पर्टिकुलर टिप पर, जिस टिप पर यदि यहां आ रहा है यहां सेकंड पे आ रहा है, थर्ड पे आ रहा है, फर्स्ट सेकंड थर्ड पे आ रहा है, इंडेक्स पे आ रहा है या फिर मिडिल फिंगर पे आ रहा है, कौन सी फिंगर के ऊपर आपको एग्जामिनेशन का पॉइंट वहां पर पल्स की धड़कन आपको झटके के साथ महसूस हो रही है, वो चीज उन्होंने नोट किया। इसीलिए दोस्तों जब दोनों उंगलियों को एक विशेष अवस्था में आप वहां पर रेडियल नर्व पर रखते हो और वहां पर नर्व की धड़कन को जो पाल्पिटेशन होता है उसको जब अनुभव करते हो दोस्तों, और वो अनुभव इन दोनों फिंगर को रखने के बाद केवल इंडेक्स फिंगर पर आता है दोस्तों, तो ये जान लो कि जो पेशेंट है उसकी जो डिसीज है उसी उंगली में छुपा हुआ है। इसी उंगली में आप इसी उंगली को मैं बताऊंगा आगे कल कि कैसे उसको दबाना है और दबाकर कितना पॉइंट दबाओगे तो क्या मिलेगा, कितना पॉइंट और डीप में जाओगे तो क्या मिलेगा। दोस्तों मैंने बहुत स्टडी किया इसको और बहुत स्टडी करके मेरे चार फ्रेंड है आयुर्वेदाचार्य, बहुत सीनियर है, राजपुर में डॉक्टर प्रकाश पटेल सर मेरे अंकल है, बहुत सीनियर है, उनसे मैंने स्टडी किया और उन्होंने मुझे पल्स डायग्नोसिस का पूरा कंफर्म करना बताया। तो जो आयुर्वेदाचार्य जो यूज करते थे वो हंड्रेड परसेंट परफेक्ट था। मुझे नहीं पता क्यों आयुर्वेदाचार्यों ने इतना अच्छा ज्ञान खो दिया दोस्तों। डायग्नोसिस इतना कंफर्म हो रहा है कि मेरे बहुत सारे प्रोटोकॉल यूं ही जनरेट हो जा रहे हैं। मैं डायरेक्टली पल्स डायग्नोसिस, कोई स्टेथोस्कोप का प्रयोग नहीं करता हूं दोस्तों, लास्ट में अगर जरूरत पड़ती है तो करता हूं, लेकिन मेरा पल्स डायग्नोसिस ही मुझे मास्टर बनाने की श्रेणी पर लेकर आ रहा है दोस्तों। ठीक है, याद कर लीजिए, जब कभी भी इस इंडेक्स फिंगर की बात आएगी तो तीन पोर्शन मेनिस्कस के रूप में होंगे दोस्तों, एक फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। मैंने आपको क्लियर बता दिया दोस्तों, इसीलिए याद रखिएगा एक नंबर मेनिस्कस जो होता है, ठीक है, एक नंबर मेनिस्कस जहां पर जो ऑर्गन ब्लड को पैदा कर रहा है, डेवलप कर रहा है, उस अंगों को और सिस्टम को दर्शाने का काम करता है। तो आपको अगर पता है कि ब्लड हमारे शरीर में किस ऑर्गन में बनता है, बच्चों से लगाकर बड़े होने तक सब डिफरेंट है, ठीक है। अगर आपको ये पता है कि ये फर्स्ट फिंगर पर, इंडेक्स फिंगर के फर्स्ट फिंगर पर अंगूठे के साइड जो है यहाँ लेटरल पोर्शन में हमें पल्स, इसको हमने टेढ़ा करा तो महसूस हो रहा है, ठीक है। और वहां पर हमको जब महसूस हो रहा है तो हमको ये पता लग जाता है कि जहां पर जो ऑर्गन ब्लड बना रहा है उस ब्लड बनाने वाले ऑर्गन में उस सिस्टम को वो दर्शा रहा है कि यहाँ पर कोई ना कोई प्रॉब्लम है। इसीलिए दोस्तों अगर धड़कन का आभास, पाल्पिटेशन का आभास वन नंबर पॉइंट पर होता है दोस्तों, तो आप जान ले ये रक्त को बनाने वाले, ब्लड को बनाने वाले जो भी सेंटर पॉइंट है वो वहां पर कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है। आप अगर सीखना हो तो एनीमिया वाले केसेस में देख लो आप, ठीक है, एनीमिया वाले केसेस में देख लो, आपको क्लियर नजर आ जाएगा कि प्रॉब्लम कहाँ है दोस्तों। क्लियर कट इंडिकेशन होता है और ये इंडिकेशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा दोस्तों, क्योंकि वो सीखा जाएगा ताकि अगली बार कोई नया पेशेंट आता है तो हम उसको, इसीलिए मैं बोल रहा हूं आप मिक्स करके सीखिए। कोई पेशेंट आ रहा, आपको पता है कि हंड्रेड परसेंट ये एनीमिया का लेवल है, आठ ग्राम सात ग्राम हीमोग्लोबिन, आपको फट से आप एग्जामिनेशन करोगे आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो ब्लड को बनाने वाले जो सेंट्रल पॉइंट रोगग्रस्त हैं तो ये फर्स्ट मेनिस्कस पर आपको डायग्नोसिस हो जाएगा। बहुत सिंपल है मित्रों, लेकिन प्रैक्टिकल करना पड़ेगा।
आप प्रैक्टिकल करोगे ना, आप बार बार किताब नहीं सुन सकते, पढ़ नहीं सकते, मेरा लेक्चर नहीं सुन सकते, आपको टेबल प्रैक्टिस में इसको आजमाना पड़ेगा। जैसे जैसे आजमाते जाओगे ना, परफेक्ट होते चले जाओगे दोस्तों। सेकंड नंबर मैंने इसका tip of the finger, index finger, अगर इसको आपने खड़ा रखा है और वहीं आपको पल्सेशन बहुत स्ट्रांग सुनाई दे रहा है, ठीक है, तो सेकंड नंबर मेनिस्कस पर जब आपको पल्पिटेशन का आभास ज्यादा हो रहा है तो जान लो कि जहाँ से ब्लड बन रहा है वहाँ तो नॉर्मल है, लेकिन ब्लड को ले जाने वाले जो आपके चैनल है, जो सर्कुलेशन है, वो कहीं ना कहीं पॉइंट्स आपके अफेक्टेड है, यानी आर्टरी को लेवल, ठीक है, याद कर लीजिए, जो चैनल्स वहाँ पर सर्कुलेट करते हैं ब्लड को, उन सर्कुलेशन वाले चैनल्स में प्रॉब्लम है। तो वेरिकोज वेन आप डायग्नोस करोगे ना, वेरिसील डायग्नोसिस करोगे ना, यदि किसी को हार्ट का ब्लॉकेज हो रहा है ना, आपको पता लग जाएगा, इमीडिएट पता लग जाएगा। ऐसे पेशेंट में आप जब वहाँ पर फिंगर को टिप को लगाओगे तो सेकंड नंबर का जो टिप ऑफ द फिंगर है, इंडेक्स फिंगर का, डायरेक्टली आपको ऑब्जर्व करने को मिल जाएगा। और यही कारण है बहुत बढ़िया डायग्नोसिस कंफर्म होता है दोस्तों। थर्ड होता है जो ब्लड को यूज कर रहे हैं, ठीक है। तीसरा नंबर मिनिस्कस, जो आपके मिडिल फिंगर की तरफ पॉइंट होगा, आपके इंडेक्स फिंगर का अंदर का पोर्शन, वहाँ पर जब आप फिंगर को इस प्रकार से टेढ़ा करोगे तब आपको वहाँ पर इंपल्स नजर आएगा दोस्तों, मैं कल बताऊँगा आपको, ठीक है। तो जब थर्ड नंबर का मेनिस्कस पर अगर आभास हो रहा है दोस्तों, तो ब्लड को शुद्ध करने वाले या वहाँ पर जो वायुज होते हैं, यानी आपका लंग्स, ठीक है, याद रखिएगा, शुद्ध करने वाले और वायु प्रदान करने वाले अंग होते हैं, यानी किडनी, वो डायरेक्टली अफेक्ट हो रहा है। आपको डायरेक्टली पता चल जाएगा कि यहाँ पर ब्लड को जो प्यूरिफाई करने वाले ऑर्गन्स हैं, यानी शुद्ध करने वाले ऑर्गन्स कौन होंगे, एक लंग्स होगा, एक आपका किडनी होगा। भाई किडनी में ब्लड प्यूरिफाई होने जाता है ना, लंग्स में भी ब्लड प्यूरिफाई होने जाता है। आपको लंग्स और किडनी की डिसीज पकड़ना है, आप यहाँ पर थर्ड मेनिस्कस पे आपको प्रोटोकॉल का इंप्रेशन लाएगा, आप डायरेक्ट बोल दोगे हाँ साहब इसको ये प्रॉब्लम जनरेट हो रहा है। तो दोस्तों यही चीज है, जब आप इसको पर्टिकुलर रूट कॉज के लेवल पर जाओगे, पेशेंट के सिम्टम्स बाद में पूछोगे, आपको खुद को इतना नॉलेज हो चुका होगा दोस्तों कि आप वहाँ पर डायग्नोसिस को कंप्लीटली डायग्नोस कर लोगे कि इस पेशेंट का प्रॉब्लम कहाँ पर है, और वो प्रॉब्लम आपके लिए चुटकियों में कलेक्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हमारे पास तो ऑर्गन की रेमेडी है, हमें तो पता है कि आर्टरी पे वन देना है, वेन पर आपको ए टू देना है, हार्ट पे काम करना है तो ए थ्री देना। हमको ये पता है कि प्यूरिफाई हो रहा है तो इलेक्ट्रिसिटी को दे दो, इसी मेडिसिन को नेगेटिव कर दो। लंग्स पे काम क्या करता है, पी टू सी टू, ठीक है, आपको पता है, आप उसके साथ में ए टू एट कर दो, आप बी एट कर दो, नेगेटिव कर दो डी सिक्स में, थर्ड में, आप देखो लंग्स को प्यूरिफाई कर दिया। तो दोस्तों बहुत बड़ा लॉजिक है, और लॉजिक बहुत छोटी सी चीज में आपको समझना है, और बहुत छोटी चीज है। आपने अगर 10 दिन 10 पेशेंट या 100 पेशेंट में प्रैक्टिस कर दिया ना, आपका पहला स्टेप क्लियर।
आपने 200-300 पेशेंट कर दिया, सेकंड स्टेप क्लियर। आपने जब 300-400 पेशेंट कर दिए, आपका थर्ड स्टेज फोर्थ स्टेज दोनों क्लियर। और जब आप 500 टू 1000 पेशेंट पे आप ऑब्जर्व करने शुरू कर दोगे ना पल्स डायग्नोसिस, पांचवी stage clear, then you can be perfect for pulse diagnosis. इसीलिए कह रहा हूं। और लास्ट पॉइंट है आज का दोस्तों, इंडेक्स आपके मिडिल फिंगर। दोस्तों मिडिल फिंगर में भी इंडेक्स फिंगर की तरफ जो पोर्शन होगा लेटरल में वो फर्स्ट, जो टिप ऑफ द पॉइंट होगा सेकंड, और जो आपके थर्ड फिंगर की तरफ होगा वो थर्ड पॉइंट होगा दोस्तों। इसीलिए अगर रेडियल नर्व के ऊपर आप उंगली को रखते हो और नाड़ी का जो पल्सेशन, नर्व का जो पल्सेशन होता है आपकी मिडिल फिंगर में बहुत स्ट्रांगली नजर आता है दोस्तों। तो आप जब उसको लगातार प्रैक्टिस करते हो तो आपको जो डिसीज का सेंटर पॉइंट होगा दोस्तों वो आपको डेफिनेटली देखने को मिलेगा कि इसमें लिम्फेटिक सिस्टम प्रभावित है, और लिम्फेटिक सिस्टम के लेवल पर आपको डायग्नोसिस करने का मंत्र मिल जाएगा। यानी आप रस को बनाता कौन है, कौन कौन से ऑर्गन बना रहे हैं, उसको उपयोग कौन कौन सा कर रहा है और उसको प्यूरिफाई कौन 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 सा कर रहा है, ये तीन चीज आपको क्लियर पता लग जाएगी दोस्तों। और यही कारण है दोस्तों, जब आप इस प्रकार के सेंटर पॉइंट को डायग्नोस कर लोगे तो पहरे की तरह आप, जैसे हमने इंडेक्स फिंगर में बात किया, आप जब इंडेक्स फिंगर को रखा, मिडिल फिंगर को रखा, इंडेक्स फिंगर पे कोई इंपल्स नहीं आई, आपने हटा लिया। अब आप केवल मिडिल फिंगर के लेवल पर आप रखकर उसको प्रोटेक्ट कर रहे हो, और मिडिल फिंगर में अगर आपने इंडेक्स फिंगर के तरफ वाले लेटरल पॉइंट पर रखा और प्रेशर किया और उस पर आ रहा है प्रेशर, तो आप मान लीजिए एक नंबर वाली मिनिस्कस अगर शक्तिपूर्ण आभास हो रहा है तो जान ले कि रोग का केंद्र लिम्फ को बनाने वाले ऑर्गन वो ग्लैंड्स में है। अर्थात जब आप डाइजेशन के प्रोसेस में फूड को ले रहे हो और फूड वहां पर आ रहा है और फूड वहां पर जो लिम्फ जो बन रहा है, जो न्यूट्रिशन उसमें से निकल रहा है वो प्रॉपर नहीं हो रहा है, यानी आपके कोई ना कोई आपके सलाइवरी ग्लैंड प्रभावित हो सकती है, आपका स्टमक प्रभावित हो सकता है, आपका लीवर प्रभावित हो सकता है, आपका इंटेस्टाइन प्रभावित हो सकता है। यानी जो व्यक्ति डाइजेशन के लिए वहां ऑर्गन्स को जिम्मेदार समझ रहा है वो ऑर्गन सब आपको यहाँ पर जिम्मेदार मिल जाएंगे दोस्तों। दूसरा होता है जब आप tip of the middle finger के लेवल पर इंपल्स देख रहे हो दोस्तों, तो आप देखोगे यहाँ पर नाड़ी का आभास ज्यादा हो रहा है। और मान लो कि ये जो सर्कुलेशन है उसको ले जाने, लिम्फ को ले जाने वाले लिम्फेटिक चैनल्स में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आ रही है, यानी सेंटर पॉइंट चैनल्स में दोस्तों। तो अब आपको ये देखना है चैनल कौन कौन से है, तो इसके लिए आपको सिस्टम के स्टडी करना पड़ेगा। और दिस इज द पॉइंट, मैंने एनाटॉमिकल, फिजियोलॉजिकल, पैथोलॉजिकल बैकग्राउंड बनाया और इसी के अकॉर्डिंग मेडिसिन लेकर चल रहा हूं और इसी के अकॉर्डिंग पूरा साइंस आपको सिखा रहा हूं कि देखो ऐसा हमारा शरीर काम कर रहा है, ऐसा काम करेगा तो हाइपर, ऐसा काम करेगा तो हाइपो, तो ये डिसीज होगी और इस डिसीज का ये, ये, ये सिम्टम होगा पूरा डिटेल, और इसका आपको ये ट्रीटमेंट देना है। ये सारी चीज मैं लेकर चल रहा हूं और इसीलिए हमारे ग्रुप के सारे डॉक्टर्स परफेक्ट होते जा रहे हैं दोस्तों। और थर्ड होता है अगर इसी इंडेक्स फिंगर के साइड वाले यानी आपके विपरीत थर्ड फिंगर की तरफ वाला थर्ड मेनिस्कस पर अगर वहां पर आप जब उसको देखते हो और दबा के उस पर आपका पल्स का डायग्नोसिस आपको झटके के रूप में महसूस होता है, आप मान ले।
कि उस लिम्फेटिक चैनल को बाहर निकालने वाले जो एक्सक्रीटिव सिस्टम वाले जो ऑर्गन है ना, वो यहाँ पर अफेक्टेड हो रहे हैं दोस्तों, ठीक है। अगर ये चीज आपने आज स्टडी कर ली तो कल इसका पूरा डिटेल आपको परफेक्टली समझ में आने वाला है। आपको मैं सबसे निवेदन करता हूं, पांच से दस टाइम सुनिएगा आप इसको। इसीलिए आपको जब रोगी के आपके पास आता है और वो आता है बेचारा बहुत सारी मतलब अपनी जिज्ञासा लेकर आता है कि यार चलो मैं सब जगह जाके थक गया हूं, अब मैं ऐसी जगह जा रहा हूं शायद मेरा निदान हो जाए। आप उसको निराश नहीं करोगे दोस्तों। आप उससे सिम्टम पूछे बिना ही जिस दिन आप पल्स डायग्नोसिस में परफेक्ट हो जाओगे, आपकी पहली सीढ़ी हो जाएगी पेशेंट को डायग्नोसिस करना, आप वहीं से सीख जाओगे। और जैसे ही आप उससे कोई सिम्टम पूछा नहीं, उसको बता दोगे कि भाई आपको ये प्रॉब्लम है, तो आप जान जाओगे कि दोस्तों इस पेशेंट, वो पेशेंट भी समझ जाएगा यार ये डॉक्टर बहुत अलग है यार, ठीक है। इसीलिए एक अलग प्रभाव आप उस पेशेंट के ऊपर डाल रहे हो। तो इसीलिए दोस्तों जब आप बहुत सारी इन्वेस्टिगेशन कराते हो, वही चीज आपके सामने लेकर आएगा जब आप डायरेक्टली वहां पर पल्स डायग्नोसिस से बता दोगे। आप उसके खर्चे को बचा रहे हो, वो खर्चा आप ले लो ना, आधा ले लो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। इसीलिए दोस्तों आपको ये दोनों चीज मैंने बताई। अब इसके बारे में हम लोग बाकी कल देखेंगे। अगर किसी को इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चनिंग हो तो आज पूछ सकते हो या कल आप पूछ सकते हो दोस्तों, ठीक है। हेलो
मिडिल फिंगर का कल बताएंगे सर।
जी,
मिडिल फिंगर का कल बताएंगे सर। मिडिल फिंगर का कल बताएंगे सर।
काय की? हेलो,
मिडिल फिंगर का कल बताएंगे सर। मिडिल फिंगर का सर।
बिल्कुल बिल्कुल, धीरे धीरे सब चीज आएगी सर,
हेलो।
हेलो सर
ठीक है। हेलो,
आपने पल्स डायग्नोसिस सिखाया ना?
हम्म
आ, वो दोनों फिंगर एक साथ रखने का या वन वन बाय वन रखने का?
सर सभी एक साथ रखना है।
ओके
जहां पर जिस फिंगर के लेवल पर पल्स आ रहा है उसको छोड़ दीजिए, दूसरी फिंगर को हटा दीजिए।
ओके ओके।
सर तो हाइपोथायरॉयडिज्म में डी फाइव देंगे और डी थ्री।
सर हाइपो में डी फाइव दीजिए, हाइपर में डी टेन या डी सिक्स दीजिए, डी टेन में कवर हो जाता है।
हाइपो में डी फाइव देंगे ना इसलिए तो तो हाइपो में लो फंक्शन कर रहा है ना, इसलिए हम डी थ्री और डी फोर देंगे।
डी फोर में देंगे सर, डी फाइव में देंगे, न्यूट्रल डोज देंगे।
D five okay sir.
ठीक है दोस्तों, आज यही रखते हैं हम, कल मिलते हैं पल्स डायग्नोसिस का नेक्स्ट चैप्टर से।
बहुत नमस्कार जी।
नमस्ते सर।
हाँ, बहुत बहुत अच्छा लगा जी, बहुत बढ़िया तरीके से समझ आ रहा है हमें और बहुत बहुत धन्यवाद जी आपका।
जी thank you sir. जी ठीक है दोस्तों, नमस्ते प्रभाकर सर।
सर नमस्कार। हेलो। हाँ सर, कभी कभी ये टीएसएच में थायरा थायराइड में T three T three T four भी घटा होता है, टीएसएच भी घटा होता है।
सर वो मेडिकेशन के कारण होता है, ठीक है।
जी।
मेडिकेशन के कारण होता है। वहाँ पर मेटाबॉलिक प्रोसेस प्रॉपर नहीं होता है, इसलिए होता है। इसलिए मैं कहता हूँ आप जनरल टॉनिक, नेचुरल टॉनिक को बिफोर मील, आफ्टर मील और फ्लास्क को नाइट में दोगे ना, मेटाबॉलिक कंट्रोल होने लगता है, तो ऑटोमेटिक वो मेडिसिन इस एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम कर जाएगी और आपका पेशेंट बिल्कुल कवर हो जाएगा। ठीक है,
जी सर, टीएसएच अगर किसी का ज्यादा हो तो क्या हाइपो में आएगा वो?
बिल्कुल हाइपो में आएगा वो,
ज्यादा होगा तो हाइपो में आएगा और कम होगा तो हाइपर में आएगा।
बिल्कुल
जी थैंक यू सर.
ठीक है, ओके दोस्तों।